Hello friends, welcome to game. तो दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। सो हम लोग पढ़ रहे हैं boundary layer theory, जिसमें मैंने आपको बेसिक्स ऑफ बाउंड्री के बारे में बता दिया है। और लास्ट टाइम हम लोगों ने देख लिया था कि मोमेंटम थिकनेस क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट थिकनेस क्या होती है और एनर्जी थिकनेस क्या होती है। अब उसके आगे का पार्ट दोस्तों हम लोग देखने जा रहे हैं। लास्ट टाइम पे मैंने आपको एक न्यूमेरिकल दिया था, जहां तक मुझे याद है, I hope आपने वो कर लिया होगा। न्यूमेरिकल कुछ इस तरह से था, एक बार फटाफट से कोई रिवीजन ले लेते हैं। न्यूमेरिकल मैंने दिया था एक आपको, ठीक है, जिसमें आपको shear stress profile दी गई थी। Shear stress was tau equal to tau equal to tau naught one minus y upon delta. I think ऐसा कुछ क्वेश्चन था और पूछा गया था आपसे, क्या यही था ना? हाँ यही था। और आपसे पूछा गया था कि तीनों थिकनेस आपको निकालनी है, राइट। तो मैंने आपको इसका प्रोसीजर बता दिया था। तो हमें क्या करना था, शियर स्ट्रेस की हेल्प से हमें क्या निकालना था, वेलोसिटी प्रोफाइल निकालना था, है ना। वेलोसिटी प्रोफाइल हम लोगों ने लास्ट टाइम पर निकाल दिया था, करेक्ट है। जो कि कुछ क्या आया था लास्ट टाइम पर, अगर मैं वेलोसिटी प्रोफाइल की बात करूं तो वो कुछ आया था बेटा निकल के u by u infinity, u by u infinity कितना आया था, u by u infinity two y upon delta, two y upon delta और माइनस का y upon delta का स्क्वायर, यानी कि वाई स्क्वायर डेल्टा स्क्वायर, ऐसा कुछ आया था प्रोफाइल। मैंने बोला था उसको बाकी आप घर पर ट्राई करना है ना। चलिए, तो आपने कर लिया होगा, तो मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ, एक बार टैली कर लेना बेटा, है ना। तो इसमें जो आपकी डिस्प्लेसमेंट थिकनेस आनी चाहिए, डिस्प्लेसमेंट थिकनेस का जो आंसर आना चाहिए बेटा आपका, वो आना चाहिए डेल्टा बाई थ्री, ठीक है। इसमें आपकी जो मोमेंटम थिकनेस आनी चाहिए वो आनी चाहिए two delta by fifteen, two delta by fifteen. इसमें आपकी जो एनर्जी थिकनेस आनी चाहिए वो आनी चाहिए बेटा लगभग ट्वेंटी टू डेल्टा बाई एक सौ पांच, ये कुछ आना चाहिए बेटा, है ना। तो एक बार ट्राई कर लेना, ये आएगा। बाकी मैंने आपको इसका शेप फैक्टर का आंसर बता दिया था। शेप फैक्टर क्या होता है बेटा, लास्ट टाइम पे मैंने इसका शेप फैक्टर का आंसर आपको बता दिया था। शेप फैक्टर होता है delta star by momentum thickness. तो ये मैंने बोला था टू पॉइंट फाइव आना चाहिए, चेक करा आ रहा है कि नहीं। तो ये आपके पास टू अपॉन फिफ्टीन है, तो वो आपके पास थ्री डेल्टा बाई थ्री है। तो ये डेल्टा स्टार की वैल्यू पुट कर दी डेल्टा बाई थ्री, और यहाँ से पुट कर दिया two delta by fifteen, two delta by fifteen, ठीक है। तो डेल्टा से डेल्टा कट जाएगा, पंद्रह चला जाएगा ऊपर, और ये हो जाएगा छः दूनी बारह, तीन दूनी छः, तो छः से बेटा कितनी बार जाएगा, छः से जाएगा ये टू पॉइंट फाइव टाइम्स दिखाई दे रहा है। और this is your answer, छाप लो फटाफट, this is your answer, correct है।
चलिए अब बढ़ते हैं बेटा हम लोग आगे, है ना, इतना हम सबने समझ लिया था। और शेप फैक्टर भी मैंने लिखवा दिया था, शेप फैक्टर की वैल्यूज भी लिख लो बेटा जरा, डिफरेंट वैल्यूज लिख लो शेप फैक्टर की। वैसे तो आपको निकालना होगा अगर न्यूमेरिकल आता है तो, बट एक जनरल वैल्यू लिखा रहा हूँ शेप फैक्टर में आपको, जनरल वैल्यू, ठीक है, general value for the shape factor. Shape factor is delta star by theta, right. इसके एक जनरल वैल्यू लिखा रहा हूं बेटा, सुन लो, डायरेक्टली पूछी गई है एग्जाम्स में, फिर मत बोलना बताया नहीं था। जनरल वैल्यू लिख लो फॉर लेमिनार फ्लो, यानी कि फॉर लेमिनार बाउंड्री, जो आपकी लेमिनार बाउंड्री है उसकी बात कर रहा हूं, फॉर लेमिनार बाउंड्री। अगर आपकी लेमिनार बाउंड्री है, आपकी लेमिनार बाउंड्री है तो शेप फैक्टर, शेप फैक्टर लगभग होता है बेटा 2.6 के आसपास, ठीक है, जो कि हमने कोई कुछ देर पहले भी देखा है, है ना, 2.5 आ रहा था ना, 2.6 के आसपास होगा, ठीक है। मतलब ये जनरल वैल्यू है, मतलब कोई आपको जैसी पूछे नॉर्मली पूछ ले कि भैया लेमिनार boundary layer के लिए क्या बनेगी, तो आपको कुछ नहीं, मतलब शेप फैक्टर क्या बनेगा, तो आपको आंसर करना 2.6, ठीक है। और shape factor is equal to 3.5 at separation. ये सेपरेशन क्या होता है आगे टर्म आएगा, पढ़ाऊंगा बेटा, डोंट वरी, अभी फिलहाल लिख लो सेपरेशन। एक टर्म होता है फ्लो सेपरेशन, तो जनरली वो कुछ मेंशन नहीं कर रहा है, पूछ रहा है कि भैया लेमिनार बाउंड्री के लिए हमारा वो कितना है, तो आपको आंसर करना है कितना, आपको आंसर करना है 2.6। बोले कि लेमिनार boundary layer सेपरेशन पे है तो शेप फैक्टर कितना होगा, तो आंसर करना है 3.5। ओके, नाउ टर्बुलेंट की बात करें, for turbulent boundary, for turbulent boundary, for turbulent boundary, for turbulent boundary shape factor is about 1.3, ठीक है, यही आंसर है आपका। और अगर वो पूछे सेपरेशन पे बताओ तो सेपरेशन पे हो जाएगा लगभग 2.5, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, छाप लो फटाफट, छाप लो फटाफट। <clears throat> नाउ हेडिंग डालेंगे कैरेक्टरिस्टिक, कौन सा स्टिक बेटा, characteristic, characteristic of boundary layer. हम boundary layer के कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात करेंगे बेटा, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ boundary layer, ठीक है। तो सपोज हमारे पास एक बाउंड्री बन रही है, ठीक है, सपोज हमारे पास एक ये बाउंड्री बन रही है, ये हमारी सॉलिड सरफेस हो गई, और इस सरफेस के ऊपर बेटा क्या बन रही है, इस सरफेस के ऊपर एक बाउंड्री बनाई जा रही है।
ये रही, ठीक है, अरे तेरी ये, ठीक है, ये बाउंड्री हम लोग बना रहे हैं, ये बनती कहते हैं हम लोग सीख चुके हैं। यहां से क्या आ रहा होगा बेटा, यहां से हमारी फ्री स्ट्रीम आ रही होगी, यहां से हमारी फ्री स्ट्रीम आ रही होगी, यहां से हमारी फ्री स्ट्रीम आ रही होगी, राइट। नाउ तो अब हमें क्या सीखना है, यहाँ पे हम क्या बेटा x की वैल्यू जीरो है और यहाँ से हम आगे जाएंगे तो x की वैल्यू बढ़ती जाएगी, ये मैं आपको बता चुका हूँ, x is the length, ठीक है, x और y में हम लोग काम करेंगे, x is the length, तो यहाँ से आगे चलते जाएंगे तो हमारी क्या होती जाएगी, boundary layer आगे की तरफ बढ़ती जाएगी, ठीक है, और मोटी होती जाएगी, ठीक है। यहाँ पे देखो boundary layer की थिकनेस कितनी है, जीरो, फिर boundary layer की थिकनेस बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, करेक्ट है। नाउ अब एक चीज यहाँ पे बहुत ज्यादा आपको समझनी है बेटा, क्या इस boundary layer के अंदर फ्लूइड फ्लो कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है सर, सौ बार कर रहा है, तो फ्लूइड फ्लो कर रहा है, है ना। तो लेट्स इमेजिन लेमिनार फ्लो है तो लेयर बाय लेयर फ्लो होगा, है ना, मान लिया लेमिनार फ्लो है तो इस तरह से लेयर्स होंगी ये, और अगर ये लेयर होंगी तो ये क्या होंगी, ये these are the stream lines. कौन होंगी ये? स्ट्रीम लाइंस। क्या होंगी ये? These are the stream lines, है कि नहीं? आप मेरी बात की करेंगे तो समझिए ये कौन है, ये ये स्ट्रीम लाइंस है। वाई? बिकॉज फ्लो हो रहा है, है ना, तो these are the stream lines. ध्यान से सुनेंगे, बहुत बड़ी चीज पढ़ाने जा रहा हूं। अब एक और चीज समझनी है यहाँ पे, कई बार बच्चों को कंफ्यूजन होता है क्या कि ये स्ट्रीम लाइन है, ये ये अब ये स्ट्रीम लाइन नहीं है, ये तो बाउंड्री को रिप्रेजेंट कर रही है। Mind it please, this is not the stream line. क्यों? क्योंकि फ्लूइड फ्लूइड में बनती है स्ट्रीम लाइन तो, और नो डाउट ये भी फ्लूइड की ही एक लेयर है, बट ये स्ट्रीम लाइन नहीं है। माइंड इट प्लीज, क्यों नहीं है समझो भैया, यहाँ जो फ्लूइड फ्लो कर रहा है वो तो ऐसे जा रहा होगा ना बेटा, ये रहा ऐसे करके, ये होगा फ्लूइड की लेयर, एक लेयर, फिर ये दूसरी लेयर, फिर ये तीसरी लेयर, फिर ये चौथी लेयर, और फिर ये पांचवी लेयर, इस तरह से लेयर बाय लेयर फ्लो चल रहा है। अब बेटा जरा आप एक चीज नोट करना, पिछली वाली बाउंड्री जो मैंने ये डॉटेड लाइन बनाई थी और अब जो बनाई है उनमें ध्यान दो, ये आगे से थोड़ी डाइवर्स हो रही है, दिख रहा है? जैसे जैसे हम आगे जा रहे हैं डाइवर्स हो रही है, चेक करो डाइवर्स, तो there is a little diversion, yes, ये मैंने जानबूझ के बनाया, ये टेढ़ा ही बनाना आपको भी। जो हमारी स्ट्रीम लाइंस होती हैं तो जैसे जैसे हम फ्लूइड, जैसे जैसे हम एक्स में बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे, हमारी जो जो हमारी ये कौन है, जो हमारी स्ट्रीम लाइन है वो डाइवर्ज होती है। क्यों भाई, क्यों? इसके पीछे लॉजिक समझो, बहुत सिंपल सा लॉजिक है भैया। ऐसा है, जब एक्स की वैल्यू कम होती है, सपोज ये मैंने बोल दिया ये एक्स वन है, ये एक्स वन है, तो एक्स की वैल्यू कम है तो boundary layer की थिकनेस भी कम है। फिर जैसे जैसे एक्स की वैल्यू बढ़ रही है boundary layer की थिकनेस बढ़ रही है, तो भैया थिकनेस बढ़ने का मतलब क्या है, ज्यादा फ्लूइड आ रहा है, ज्यादा फ्लूइड आ रहा है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पर ज्यादा फ्लूइड है ना, ज्यादा फ्लूइड कब होगा, जब बाउंड्री डाइवर्ज करेंगी, नॉट बाउंड्री सॉरी, ये कौन डाइवर्ज करती है, स्ट्रीम लाइन, तो they are the stream lines. तो एक चीज लिख लो बेटा, हमेशा याद रखना कि फ्लूइड फ्लो में जैसे जैसे हम हमारे फ्लूइड में मतलब अगर हम आगे बढ़ते हैं तो हमारी स्ट्रीम लाइंस क्या करती हैं, ये हमारी स्ट्रीम लाइंस है फर्स्ट ऑफ ऑल, और ये क्या करती हैं, these are the stream lines, ये क्या करती हैं बेटा, दे डाइवर्ज, है ना, little diversion is there, लिटिल डाइवर्जन, ठीक है, लिटिल डाइवर्जन, ये थोड़ी सी डाइवर्ज करती है, थोड़ी सी मोटी हो जाती है, मतलब इनके बीच का जो स्पेस है वो बढ़ता जाता है, है ना, बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा सा लिटिल डाइवर्जन, तभी, तभी यहाँ पे फ्लूइड ज्यादा आएगा, है ना। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो एक तो बेटा ये केस हो गया। दूसरा मैंने ये बोला कि यहाँ पे जो रेड वाली लाइन है, it is representing the boundary, but it is not the stream line. Why? Because we all know, because we all know, because we all know two streamlines cannot cut at, two streamline cannot cut each other. We know that कि दो स्ट्रीमलाइन एक दूसरे एक, एक पॉइंट पर कट नहीं कर सकती, we know that. यानी कि अगर ये स्ट्रीमलाइन है ग्रीन वाली और ये रेड वाली भी स्ट्रीमलाइन है तो एक दूसरे को कट नहीं कर सकती भैया, ये बात फेल हो जाएगी यहाँ पे। इसीलिए इट इज वेरी ऑब्वियस कि ये जो कर्व है, ये रेड वाला जो कर्व है, ये रेड वाला जो कर्व है, it is not the stream line. बात समझ में आ रही है? This red curve, this red curve which is representing the streamline is not, uh, which is represent, representing the boundary layer is not the, is not the streamline. Okay? अरे बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? जल्दी बताओ, क्लियर हुआ? अरे क्लियर हुआ कि नहीं हुआ मित्रों? ओ मेरे मित्रों, मेरे मित्रों, क्लियर हो गया तो लिख लो एक इंपॉर्टेंट नोट नीचे, इंपॉर्टेंट नोट लिखेंगे, curve, curve representing, representing, curve representing boundary layer, curve representing boundary layer, curve representing boundary layer, curve representing boundary layer is not streamline, is not streamline, is not streamline because, because two streamline, two streamlines, two streamlines cannot cut, cannot cut each other. Two streamline cannot cut each other. Clear है मेरे बच्चों? क्लियर है मेरे बच्चों? बहुत बढ़िया। चलिए, और ये क्या था बेटा? ये मेरी लेमिनार boundary layer थी। कैसी boundary layer थी? लेमिनार boundary layer. अब बढ़ते हैं बेटा आगे, हम पढ़ रहे हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ boundary layer. अब हम देखेंगे ऐसा case when, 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 when plate, plate is sufficiently large, sufficiently large, what is the meaning? जिस प्लेट पे हमारी boundary layer बनी है अगर वो सफिशिएंटली लार्ज है, लार्ज मतलब लंबी सी प्लेट है, बात समझ आ रही है, sufficiently, when plate is sufficiently large, plate अगर बहुत लार्ज है, प्लेट और बहुत बड़ी है, तो बेटा सुनो जरा ध्यान से सुनो, अब आने वाला है मजा। क्या आने वाला है? मजा। अगर प्लेट सफिशिएंटली लार्ज है, बड़ी है, ये इस तरह से जो मैंने बना दी है, ठीक है, अगर प्लेट मेरी सफिशिएंटली लार्ज है तो बेटा ध्यान देना, बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। अगर प्लेट बहुत बड़ी है तो मेरे बच्चों, अकल के कच्चों, boundary layer बनती है कुछ ऐसी, ध्यान देंगे, बहुत बड़ी प्लेट अगर हमने ले ली तो कुछ डिस्टेंस तक बनता है लेमिनार फ्लो, कुछ डिस्टेंस तक बनता है लेमिनार फ्लो, उसके बाद ये बाउंड्री होती है डिस्टर्ब्ड। क्या होती है? डिस्टर्ब्ड। तो कुछ जगह तक, कुछ लेंथ तक बनता है, कुछ कुछ एक्स की वैल्यू तक बनता है क्या? लेमिनार फ्लो, और उसके बाद ये बाउंड्री में आता है बेटा बहुत बड़ा एक डिस्टर्ब्ड रीजन, जिसको हम ट्रांजिशन जोन बोलते हैं। एक बहुत बड़ा होता है, काफी बड़ा होता है, बट इसमें मैं समझा नहीं सकता तो छोटा बना के दिखा रहा हूं। और फिर उसके बाद प्लेट और लंबी अगर है, सफिशिएंटली लार्ज है, तो उसके बाद एक बेटा ध्यान देंगे, एक अचानक से एक सडन चेंज आता है और फिर हमारी boundary layer अचानक से मोटी होने लगती है, लाइक this. जी हाँ, बिल्कुल सही डायग्राम आप देख रहे हैं। और ये जो अचानक से एकदम से boundary layer thickness, boundary layer thickness की डेफिनेशन आपको समझा चुका हूं मैं। यहां देखो boundary layer की थिकनेस बढ़ रही है, बढ़ रही है, यहां भी एक्स, एक्स आगे चलने पे, यहां भी एक्स आगे चलने पे boundary layer की थिकनेस बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, देखो बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, बट यहाँ पे अब्रप्टली बढ़ रही है, एकदम से बढ़ रही है। चेक करो, समझ में आ रहा है, एकदम से ज्यादा ही बढ़ रही है, मतलब एक्स कम बढ़ रहा है, boundary layer की थिकनेस ज्यादा बढ़ रही है, ये मीनिंग है यहाँ पे। यहाँ पे एक्स बढ़ रहा है तो boundary layer की थिकनेस बहुत ज्यादा नहीं बढ़ रही है, माइंड इट प्लीज। यहाँ पे एक्स अगर बढ़ रहा है तो boundary layer की थिकनेस बहुत ज्यादा नहीं बढ़ रही है, समझ में आ रही मेरी कोई बात? बट यहाँ पे क्या हो रहा है मेरे मित्रों, यहाँ पे ये जो रीजन है, यहाँ पे boundary layer की थिकनेस एकदम से बढ़ रही है। चेक, चेक करो आप, चेक करो, चेक करो। So my loving students, here this is the laminar boundary layer. ये जो आप देख रहे हो ये लेमिनार boundary layer है। कैसी लेयर है? Laminar boundary layer. ये जो है ये ट्रांजिशन हो रहा है लेमिनार से किसका? टर्बुलेंट का ट्रांजिशन। ये काफी बड़ा जोन होता है, ट्रांजिशन जोन। यहाँ पे एडीज फॉर्म होते हैं, धीरे धीरे लेमिनार फ्लो टूटता है, मिक्सिंग चालू हो जाती है, मिक्सिंग होती है, अ, अ, समझ में आ रहा है? तो बहुत ही अब्रप्ट फ्लो है, बहुत ही अजीब सा फ्लो है, इसकी स्टडी आज भी चल रही है, कोई एग्जैक्ट, एग्जैक्ट बात नहीं बता पाया। फिर आता है दोस्तों टर्बुलेंट फ्लो, यानी कि यहाँ पे अब जो फ्लो हो रहा है हमारी लेयर्स का वो टर्बुलेंट फ्लो है। टर्बुलेंट फ्लो आप, आप, आप जानते ही हो, अब्रप्ट फ्लो होता है वो भी, बल्क मिक्सिंग is there, है ना। तो यहाँ पे वही बेटा eddies form is there, eddy formation is there. तो यहाँ पे हमारा जो फ्लूइड है वो कैसे चलता है? Abruptly bulk mixing is there, इसीलिए more and more fluid is retarded. जब more and more fluid retard होता है तब जाके बेटा क्या बनती है, more and more fluid is retarded, क्योंकि मोमेंटम को लॉक कर रहा है वहां पे वो, तो more and more fluid retard होता है, मोर एंड मोर फ्लूइड रुकता है, इसीलिए यहाँ पे अब्रप्ट चेंज होता है, यानी boundary layer. अब देखो ऐसे समझो, यहां मैं इतना सा एक्स गया, एक एक्स ये गया मान लो मैं, और एक एक्स में ये गया, तो कितना चेंज हो गया boundary layer में, ये यहाँ पे है और ये देखो अचानक से काफी बड़ी boundary layer चेंज हो रही है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ऐसा नहीं है, तो more and more fluid is retarded, तो इसीलिए laminar boundary turbulent boundary layer की जो थिकनेस होती है बहुत बड़ी होती है, बहुत मोटी होती है, क्योंकि more and more fluid retard होता है और थिकनेस बढ़ती जाती है, क्योंकि शीयर भी ज्यादा होते हैं यहाँ पे। We know that turbulent flow हम पढ़ चुके हैं, टर्बुलेंट फ्लो के अंदर दो शीयर होती है, एक तो रेनॉल्ड, एक तो डायरेक्ट शीयर होती है और एक होती है एडी शीयर, याद आ रहा है एडी शीयर। तो बस यहाँ पे डायरेक्ट ज्यादा शीयर है, इसीलिए बेटा यहाँ पे boundary layer मोटी बनती है। और ऑलवेज रिमेंबर, चाहे लेमिनार फ्लो कहीं, टर्बुलेंट फ्लो कहीं भी हो, एक लेयर बेटा हमेशा रहती है, वो क्या है हमारी लेमिनार सब लेयर, वो तो हमेशा रहेगी रहेगी बेटा यहाँ पे, है ना, याद है लेमिनार सब लेयर का कॉन्सेप्ट सिखाया था मैंने, तो वो तो यहाँ पर रहेगा ही रहेगा, है ना, तो उसके लिए हमें ज्यादा लोड लेने की आवश्यकता नहीं है। तो समझ में आया बेटा? तो इस तरह से बनती है बेटा हमारी क्या, क्या इस तरह से बनती है हमारी boundary layer, है ना। और ये जो इसके आगे की अब लेयर है, this is the turbulent layer, turbulent layer. Turbulent layer में ज्यादा शीयर स्ट्रेस होती है। Turbulent layer is you know more effective, more effective in sense of what, क्योंकि यहाँ शीयर स्ट्रेस ज्यादा होती है तो टर्बुलेंट लेयर ज्यादा चिपक के चलती है, टर्बुलेंट लेयर के अंदर ज्यादा विस्कस फोर्स होता है, इसीलिए turbulent layer is better to resist the separation. एक टर्म आता है सेपरेशन, सेपरेशन का मतलब होता है फ्लूइड का टूटना। तो जो चीज के अंदर ज्यादा विस्कोसिटी होगी, ज्यादा विस्कस होगा, वो अच्छे से चिपकेगा, जिसमें कम होगा वो कम चिपकेगा, है ना। तो यहाँ पे एक्चुअली होता क्या, यहाँ पे अभी एक और फंडा समझाऊंगा, यहाँ पे, यहाँ पे क्या होता है, जो फ्लो होता है वो चिपक के चलता है, इसीलिए सेपरेशन में सेपरेशन नहीं होने देता, और वही चीज हम चाहते हैं। तो आगे चल के टर्म्स आएंगे बहुत सारे, अभी बेसिक समझो कि टर्बुलेंट बाउंड्री जो होती है वो सेपरेशन को ज्यादा अच्छे से रेजिस्ट करती है, क्योंकि यहाँ पे शियर स्ट्रेसेस ज्यादा है। इसको एक और तरीके से समझाने का प्रयास करूंगा, इधर आओ मेरे बच्चों, एक और तरीके से समझेगा, समझाने का प्रयास करूंगा। दोस्तों अगर मैं, अगर मैं आपसे बोलूं कि बेटा ये लेमिनार बाउंड्री के लिए मुझे वेलोसिटी प्रोफाइल बताओ, तो क्या होती है बेटा velocity profile generally? Laminar boundary के लिए वेलोसिटी प्रोफाइल क्या होती है मेरे बच्चों? लेमिनार बाउंड्री के लिए वेलोसिटी प्रोफाइल होती है क्या? पैराबोलिक लाइक दिस, ठीक है, या फिर बहुत ज्यादा कम थिकनेस होगी तो लीनियर बन जाएगी वो, है ना, पढ़ा रखा है मैंने आपको ये। तो यहाँ पे वेलोसिटी प्रोफाइल होती है लेमिनार के अंदर कैसी, ये लेमिनार फ्लो अगर मान लूं मैं, तो यहाँ पे हमारी वेलोसिटी प्रोफाइल पैराबोलिक है। लेकिन वहीं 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 अगर मैं टर्बुलेंट फ्लो के अंदर ध्यान देंगे अब जरा, ये सब बेटा समझाने के लिए तो हटा दे रहा हूं मैं, कि दिमाग में रखना यहाँ पे बल्क मिक्सिंग हो रही है क्योंकि टर्बुलेंट बाउंड्री है। अगर वहीं मैं बेटा यहाँ पे वेलोसिटी प्रोफाइल बनाने का प्रयास करूं, जरा समझेंगे सब लोग, समझेंगे, बहुत बड़ी चीज पढ़ाने जा रहा हूं बेटा, प्लीज फोकस सामने। अरे सबका फोकस सामने देखो बेटा, क्या है ये याद करो टर्बुलेंट फ्लो पढ़ा दिया था मैंने, टर्बुलेंट फ्लो पढ़ा दिया था, टर्बुलेंट फ्लो पढ़ा दिया था कि नहीं पढ़ा दिया था? बिल्कुल पढ़ा दिया था बेटा मैंने। तो यहाँ पे हमने जो टर्बुलेंट फ्लो पढ़ा, पढ़ लिया है, तो याद करो टर्बुलेंट फ्लो में वेलोसिटी प्रोफाइल बनती कैसी थी? ऐसे करके एकदम से स्ट्रेट और फिर लॉगरिथमिक, है ना, ऐसे करके। याद आ रहा है, याद आ रहा है, याद आ रहा है, याद आ रहा है, याद आ रहा है। तो समझना अब क्या होने जा रहा है, ऐसे करके लॉगरिथमिक प्रोफाइल बनती थी। याद आ गया, याद आ गया, पढ़ाया था मैंने। तो देखो यहीं से सारा खेल चालू हो रहा है बेटा, खत्म हो गया सब कुछ। इधर आओ, ये हमारी वेलोसिटी प्रोफाइल है टर्बुलेंट फ्लो के अंदर, समझना लॉगरिथमिक प्रोफाइल है ना। अब मुझे एक बात बताओ, हमारे पास एक फॉर्मूला होता है tau is equal to mu d u by d y, और अगर मुझे यही शीयर से वॉल पे निकालनी तो मैं उसको टाउ नॉट बोल देता हूँ या टाउ वॉल बोल देता हूँ, है ना। और d u by d y क्या बन जाएगा मेरा, d u by d y बन जाएगा एट, अ, मतलब, डी यू बाई डी वाई क्या बन जाएगा, d u by d y is the velocity gradient at y equal to zero पे, मतलब वॉल पे, इस जगह पे जो हमारी सॉलिड बाउंड्री है उस पे, है ना। तो बेटा जरा ध्यान दो, जरा ध्यान दो, जरा ध्यान दो, यहाँ पे अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ करता हूं, कहां पे बेटा, यहाँ पे, तो ध्यान से सुनना, अगर मैं यहाँ टेंजेंट ड्रॉ करता हूं तो यहाँ पे हमारा जो वेलोसिटी ग्रेडियंट होता है उसका थीटा कम होता है, और यहाँ अगर मैं देखूं तो बेटा यहाँ पे वेलोसिटी ग्रेडियंट का थीटा क्या था है, वॉल पे बहुत ज्यादा है, यानी कि यहाँ पे d u by d y बहुत ज्यादा है, इसीलिए शियर स्ट्रेस यहाँ पे ज्यादा होती है। शियर स्ट्रेस जब ज्यादा होती है इसीलिए ये बाउंड्री अच्छे से चिपक के चलती है, मतलब ये वाला जो फ्लो है ये चिपक के चलता है किसके साथ, बाउंड्री के साथ। और जो चीज चिपक के चलेगी वो सेपरेट नहीं होगी, जो सेपरेट नहीं होगी यानी कि मैं क्या बोलूंगा कि टर्बुलेंट बाउंड्री सप्रेस ज्यादा करती है किसको, फ्लो सेपरेशन को, मतलब ये फ्लो सेपरेशन को अच्छे से रोक के रखती है, जल्दी से सेपरेट नहीं होती है। इसीलिए जहां पे फ्लो सेपरेशन की कंडीशंस आती हैं, अब आपके दिमाग में ये बढ़ा रहा होगा गौर फ्लो सेपरेशन क्या है बेटा, थोड़ी देर रुक जाओ यार, ठंड पालो, सबको समझाऊंगा। फ्लो सेपरेशन मतलब है आप मान लो चल रहे हो, चलते चलते गिर पड़े कहीं पे, मतलब आप कभी कई बार आपने देखा है, आप कार लेके जा रहे हो, आप बाइक लेके जा रहे हो, कई बार रोड पे एक्सीडेंट क्यों होते हैं, गाड़ी एकदम से रोड को छोड़ देती है, सेपरेट हो गई, मतलब फ्लो क्या था वो रोड पे चलनी चाहिए थी, अचानक से कुछ भी ऐसा हुआ, चिकना था रोड, कुछ भी था, वो स्लिप मार गई या वो रोड से हट गई, गिर पड़ी। This is what we call the separation, separate हो जाना, फ्लो का टूट जाना। फ्लो मान लो ये रोड है, ये प्लेट एक तरह से रोड है, और ये फ्लो जो आ रहा है ये कार है, ये कार अगर रोड पे हट गई, ऊपर ऊपर उठ गई, तो उसको सेपरेट होना, सेपरेट होना बोलते हैं, है ना। तो अभी एक बेसिक आइडिया दिया मैंने आपको, आगे पूरा डिटेल में आएगा। तो ये जो boundary layer होती है बेटा, ये रोक के चलती है किसको, सेपरेशन को, जो कि एक बहुत नीडेड चीज होती है। ओके, छापो फटाफट।
डन। नाउ मेरे बच्चों, अकल के कच्चों, critical Reynolds number one into ten to the power five से कम है तो लेमिनार boundary layer बनेगी बेटा, ओवर फ्लैट प्लेट है ना, over flat plate laminar boundary layer बनेगी। उसके बाद अगर मैं बिल्कुल स्मूथ ऑपरेशन मानूं, मैं नो डिस्टर्बेंस वर्ड यूज करूं कि कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, बिल्कुल फ्लैट सरफेस है, स्मूथ सरफेस है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, कोई विंड का डिस्टर्बेंस नहीं है, तो बेटा यहां पे जो रेनॉल्ड्स नंबर होता है, ध्यान से सुनना, आप बोलोगे गुरुदेव ये कैसी बातें कर रहे हो, ये तो कहीं किताबों में ही नहीं है, बट मैं बताता हूँ बेटा, ये होता है thirty into ten power five, यानी कि टर्बुलेंट फ्लो को अगर होने के लिए रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू तीस हजार, मतलब thirty into ten power five से तीस लाख से ज्यादा होनी चाहिए। लेकिन ये तब है जब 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 बिल्कुल स्मूथ, बिल्कुल परफेक्ट ऑपरेशन है ना, परफेक्ट, बिल्कुल परफेक्शन, जब वो no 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 disturbance, no vibration, no disturbance, no vibration, कुछ भी नहीं होना चाहिए, तब जाके ऐसा है। बट इन रियल लाइफ मान लो कोई गाड़ी जा रही है, कोई भी हवाई जहाज जा रहा है, तो वाइब्रेट तो करते ही ना बेटा, तो जहां भी boundary layer बनेगी वाइब्रेशन होगा, करेक्ट है। तो उस केस में बेटा रेनॉल्ड्स, अब मैं ये एक्चुअली आगे डिटेल में पढ़ाऊंगा थोड़ा सा, उस केस में रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू आपको कितनी लेनी है, मतलब अपने प्रैक्टिकल एग्जांपल्स के लिए Reynolds should be greater than, Reynolds number should be greater than five into ten power five. मतलब ये तो वो है बिल्कुल परफेक्ट है, बट ये एक्चुअल कंडीशन है बेटा, है ना, एक्चुअल, वो आइडियल समझ लो एक तरह से। तो आपको अपने एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व करता है एक्चुअल कंडीशन यूज करनी है, यानी कि रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू प्लेट फ्लो, फ्लो के लिए अगर पांच हजार, पांच इंटू टेन पावर फाइव से ज्यादा आ रही है मतलब टर्बुलेंट बाउंड्री है, और एक लाख से कम आ रही है तो वो, अ, कैसी है, वो हमारी laminar boundary layer, laminar boundary layer. Got it? छाप लो फटाफट। बीच का जोन ट्रांजिशन जोन है। अच्छा, अब इसको एक और तरीके से समझाता हूं मैं दोस्तों। कोई आपसे पूछे, जैसा कि मैंने बताया ट्रांजिशन जोन बहुत बड़ा होता है, तो शॉर्ट करके दिखा रहा हूं आपको मैं, ये बहुत बड़ा है, तो ट्रांजिशन जोन को क्या मैं छोटा कर सकता हूं? जी हाँ कर सकता हूं। कैसे? एक प्रोसेस होता है बेटा, that is called the tripping. हम ट्रिप करेंगे, इसको रोकेंगे हम इसको। अभी ये कैसा जोन है, ये कैसा जोन है, ये बिल्कुल स्मूथ प्लेट है, मैं इसको रोकूंगा। कैसे रोकूंगा? मैं इसमें बेटा या तो कोई सैंड पेपर रख दूंगा यहाँ पे, सैंड पेपर, क्या बोला मैंने, सैंड पेपर, सैंड पेपर, या फिर मैं यहाँ पे एक वायर रख दूंगा, वायर ऐसा पतला सा वायर रख दूंगा पूरे उस पर, पतला इन द सेंस मतलब एक ऐसा समझो पेन, पेन को रख दिया पूरी उस पर, उसकी प्लेट के सरफेस पे ऐसे करके, मेरे हाथ समझो मेरी प्लेट, प्लेट की सरफेस ऐसे करके रख दिया, तो इससे फ्लूइड टकराएगा। इससे एक तरह का ये क्या ब्रेकर है, breaker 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 breaker, speed breaker. Fluid जब इससे टकराएगा ट्रिप वायर से, उसको ट्रिप वायर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रिप वायर, ट्रिप वायर क्या बोलते हैं बेटा? Trip wire. तो सुनना जरा ध्यान से, तो आप ऐसा समझो कि यहां पर रेनॉल्ड्स नंबर था एक लाख, और अगर मुझे पर बिल्कुल स्मूथ प्लेट है तो मेरा रेनॉल्ड्स नंबर आएगा तीस लाख की वैल्यू पे जाके, थर्टीन पे क्या वो तीस लाख, यानी आपको बहुत आगे तक जाना पड़ेगा, बहुत आगे जाना पड़ेगा, तब जाके आपको टर्बुलेंट बाउंड्री मिलेगी। तो मैंने क्या किया, डिस्टर्बेंस क्रिएट कर दिया, मैं डिस्टर्बेंस क्रिएट कर दिया, मैंने अपने फ्लूइड को पहले ही तोड़ दिया। ये क्या लगा दिया, सैंड पेपर लगा दिया, तो यहाँ पे ये रहा, या मैंने ट्रिप वायर लगा दिया, ये वायर है मतलब प्लेट के ऊपर ऐसे वायर रख दिया, तो इस तरह का स्पीड ब्रेकर नहीं है, तो ये फ्लूइड टकराया, डिस्टर्ब हुआ, डिस्टर्ब होके और डिस्टर्ब हुआ और ज्यादा वो मिक्सिंग हुई, तो वहीं की वहीं हमारी बाउंड्री में पहले बन गई, यानी जो तीस लाख पे जाके बननी थी एक तरह से, वो पांच लाख पे बन गई। इसका मीनिंग ये है, फिजिकली फील करो, यानी कि हमने डिस्टर्बेंस क्रिएट किया। अब वाइब्रेशन क्या होता है, डिस्टर्बेंस ही तो है, है कि नहीं? रफनेस, सरफेस पर रफनेस क्या डिस्टर्बेंस ही तो है। तो बात समझो, इसीलिए मैंने बोला था कि एक्चुअल केस के लिए ten, five into ten five है। तो इमेजिन करो अगर मैं स्मूथ बाउंड्री ले रहा हूं तो मुझे कहां मिलेगा जाके, मुझे मिलेगा थर्टी लाख पे जाके, आगे जाके, और थर्टी लाख वाली वैल्यू बहुत आगे चल, चल के आएगी। तो मैं चाहता हूं मेरी टर्बुलेंट बाउंड्री पहले बन जाए, क्योंकि मैंने बताया turbulent boundary is the best boundary, best, best मत बोलो, बेस्ट वर्ड यूज गलत हो जाएगा, turbulent boundary is best to resist the separation, ऐसे बोलो, है ना। टर्बुलेंट बाउंड्री, अ, सेपरेशन को जल्दी रेजिस्ट, ज्यादा रेजिस्ट करती है, है ना। तो मैं चाहता हूं मान लो टर्बुलेंट बाउंड्री बन जाए मेरी, तो मैं जल्दी बनाना चाहूंगा, तो मैंने क्या किया, डिस्टर्बेंस क्रिएट कर दिया। कैसे? मैंने सैंड पेपर रख दिया, ट्रिप वायर रख दिया, जिससे हमारा फ्लूइड डिस्टर्ब हुआ, डिस्टर्ब होकर वहीं की वहीं वो ये बाउंड्री जो बहुत आगे जाके बनी थी पहले बन गई, यानी कम रेनॉल्ड्स नंबर पे बन गई, इसीलिए वैल्यू है फाइव इंटू टेन पावर फाइव, क्योंकि एक्चुअल कंडीशन में इसी तरह के डिस्टर्बेंसेस होते हैं। आई बात समझ फील हुआ? एक्चुअल कंडीशन में डिस्टर्बेंस होंगे ना, कोई कार जा रही है तो वाइब्रेशन होगा, कोई एरोप्लेन उड़ रहा है वाइब्रेशन होगा, रफ सरफेस पर रफनेस होगी, डिस्टर्बेंस होंगे, एयर, एयर इधर उधर आ रही होगी मान लो, तो उससे और जल्दी boundary layer बनेगी। तो हमें जल्दी boundary layer, जल्दी टर्बुलेंट लेयर बनानी है, तो बेटा हमें इस तरह के डिस्टर्बेंस क्रिएट करने पड़ेंगे इस ट्रांजिशन जोन के अंदर, क्योंकि ये बहुत बड़ा जोन होता है। तो यहां से क्या आंसर आया बेटा, कोई आपसे पूछे कल को कि भैया ट-, क्या मैं ट्रांजिशन जोन की बाउंड्री, ट्रांजिशन जोन की लेंथ को कम करता हूं, बिल्कुल कर सकते हो। कैसे? बाय, बाय प्रोवाइडिंग डिस्टर्बेंस। क्या? डिस्टर्बेंस, डिस्टर्बेंस प्रोवाइड कराना है। ये दोनों क्या कर रहे हैं, डिस्टर्बेंस प्रोवाइड करवा रहे हैं। बारी बात बात समझ फील होगा, फील हो गया। तो अगर रियल लाइफ कंडीशंस में देखें तो हमारे व्हीकल वगैरह वाइब्रेट करते हैं, इसीलिए एक्चुअल कंडीशन क्या लेनी है, फाइव हंड्रेड फाइव, पहले ही हमारा boundary layer बन जाएगा। कौन सा वाला? टर्बुलेंट। और याद रखेंगे बेटा, लेमिनार boundary layer बहुत छोटी होती है, बहुत छोटी होती है। अगर एक सफिशिएंटली लार्ज प्लेट मेरे पास है तो ये बहुत ही छोटी बाउंड्री होती है। हकीकत में सबसे बड़ी बाउंड्री एक तरह ट्रांजिशन जोन वाली होती है, लेकिन जब वाइब्रेशन, वाइब्रेशन वगैरह होंगे तो फिर टर्बुलेंट बाउंड्री बन जाती है। तो टर्बुलेंट बाउंड्री बेसिकली ज्यादा पार्ट पे होती है, लेमिनार बाउंड्री छोटी बाउंड्री होती है बेटा। आ रही हो, मैंने बताया भी था आपको मेरे बच्चों, लिसन केयरफुली, मैंने बताया भी था आपको कि दुनिया में बहुत बहुत ही रेयर फ्लो होते हैं लेमिनार फ्लो, है ना। हकीकत वाले फ्लो तो कौन होते हैं? हकीकत वाले फ्लो तो टर्बुलेंट फ्लो होते हैं। आ रही बेटा बात समझ में? छाप लो फटाफट। डन। चलिए हेडिंग डालो फटाफट से, Von Karman momentum integral equation. यहां से हो रही है बेटा कहानी चालू, मजा आने वाला है, मजा आने वाला है। Von Karman momentum integral equation, heading डालेंगे von Karman momentum integral equation, von Karman, von Karman's momentum integral equation, momentum integral, momentum integral equation, von Karman momentum integral equation. बेटा एक सेकंड, आप लोग हेडिंग डालो, मैं I am just coming in one minute, in one minute.
हाँ बच्चों, हाँ सॉरी, थोड़ा सा एक अर्जेंट वो था काम। सो हो गया बच्चों। तो क्या पढ़ रहे थे हम? Von Karman momentum integral equation, right. चलो, सो क्या है बेटा ये वॉन कार्मन मोमेंटम इंटीग्रल इक्वेशन और मैं क्यों यूज करनी, पहले उसका यूज समझ लेते हैं बेटा। होगा क्या आपसे, सुनो ध्यान से। अभी तक हमने क्या देखा, अभी तक हमने देखा boundary layer बन रही भाई, ठीक है, ये है वो है फलाना ढिमकाना। हमने ये भी करके देख लिया कि हमारी, अ, डिफरेंट थिकनेसेस क्या होती है, जैसे मोमेंटम थिकनेस क्या है, है ना, और इसके अलावा हमने देखा डिस्प्लेसमेंट थिकनेस क्या है, एनर्जी थिकनेस क्या है। अब वो आपसे पूछेगा क्या, सुनो, वो आपसे पूछेगा कि x की इस वैल्यू पर ये बता दो boundary layer की थिकनेस कितनी है, x की इस वैल्यू पे boundary layer की थिकनेस बता दो कितनी है, x की इस वैल्यू boundary layer की थिकनेस बता दो कितनी है। मतलब डिफरेंट x पे आपसे पूछा जाएगा, डिफरेंट x पे यानी डिफरेंट जगह पे आपसे पूछा जाएगा कि boundary layer की थिकनेस क्या है। एक्स वन जगह पे boundary layer की थिकनेस कितनी है, एक्स टू boundary layer की थिकनेस कितनी है, एक्स थ्री जगह boundary layer की थिकनेस कितनी है, ये आपसे पूछा जाएगा। करेक्ट है, ये आपसे पूछा जाएगा। तो इसमें हेल्प करेगा बेटा von Karman momentum integral equation. अरे बेटा बात समझ में, तो क्या है बेटा मोमेंटम इंटीग्रल इक्वेशन, लिखो फटाफट से। Tau naught upon rho u infinity square is equal to del theta by del x. Tau naught rho u infinity square del theta by del x. ये क्या है? ये है आपकी von Karman momentum integral equation. Very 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 important. यहीं से बेटा होगी आगे कहानी सारी चालू, ठीक है। Where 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 tau naught क्या होगा बेटा? Where tau naught, tau naught will be wall shear stress. कहां पे वॉल शियर स्ट्रेस का मीनिंग क्या है बेटा? जो आपकी बाउंड्री है, सॉलिड बाउंड्री, उस पे, वॉल पे, ठीक है, वॉल शियर स्ट्रेस। रो क्या है बेटा? Density of the fluid, density of fluid, density of fluid, ठीक है। You infinity क्या है बेटा? You infinity हमारा क्या है? Free stream velocity, free stream velocity या वेलोसिटी ऑफ फ्लो भी बोलते हैं इसको, फ्री स्ट्रीम वेलोसिटी या वेलोसिटी ऑफ फ्लो। थीटा हमको पता है क्या है यहाँ पे, थीटा क्या था हमारा? मोमेंटम थिकनेस, क्योंकि नाम क्या है? मोमेंटम इंटीग्रल इक्वेशन, तो momentum, momentum, momentum thickness, right. और बेटा थीटा और क्या एक्स क्या है बेटा? एक्स कोई भी लेंथ है, एक्स कोई भी लेंथ जिस पे हमसे पूछा जाएगा कि बताओ भैया फलानी लेंथ पे कितना हमारा boundary layer का थिकनेस है, है ना। तो क्या बन गई हमारी, वो बन गई हमारी एक्स। Got it? तो कोई डाउट है बेटा इसमें किसी को? नहीं होना चाहिए। नाउ ये क्वेश्चन कैसे यूज होगी, क्या इस पे करना है, आगे बताऊंगा, डोंट वरी एट ऑल। फिलहाल इसको छाप लो आप, ठीक है। ये कैसे यूज होगी, I will tell you everything, don't worry at all, छाप लो। नाउ अब हम एक टॉपिक समझेंगे पहले, that is streamline body, streamline body versus bluff body. कौन सी बॉडी बेटा? ब्लफ बॉडी, ठीक है। Streamline body versus bluff body, streamline body और ब्लफ बॉडी क्या होती है ये हमसे पूछा जा रहा है। तो स्ट्रीमलाइन बॉडी क्या बेटा लिखो, streamline body is one, streamline body is one, stream, stream line body is one whose profile, whose profile, whose profile conform, conform है, form, F O R M, conform, confirm नहीं है, conform, conform the pattern of streamline, conform the pattern of streamline, conform the pattern of streamline, conform the pattern of streamline. While, while, while लिखेंगे इसमें, while bluff body is one, bluff body is one, one whose profile, whose profile, profile does not, does not conform, does not conform, does not conform the pattern of streamline, the pattern of streamline. What is the meaning, sir? एक ऐसी बॉडी जिसकी प्रोफाइल स्ट्रीमलाइन के पैटर्न को फॉलो करे उसको बोलते हैं क्या? Streamline body. एक ऐसी बॉडी जो स्ट्रीमलाइन की ऐसी तैसी कर दे उसको बोलते हैं ब्लफ बॉडी। जी हाँ भाई, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। एक ऐसी बॉडी जो एक बेहतरीन स्ट्रीमलाइन पैटर्न बना के दे दे आपको, या स्ट्रीमलाइन के पैटर्न को फॉलो कर ले, उसको बोलते हैं स्ट्रीमलाइन बॉडी। एक ऐसी बॉडी जो स्ट्रीमलाइन को तोड़ दे, ऐसी तैसी कर दे उसकी, उसको बोलते हैं ब्लफ बॉडी। ठीक है, कैसे भैया समझ में नहीं आया गौरव सर? बताता हूँ बेटा, जरा देखो, सी केयरफुली। एयरफॉइल, एरोप्लेन की विंग को जो होती है वो एयरफॉइल शेप होती है। कैसी शेप होती है बेटा? एयरफॉइल शेप, ऐसे करके।
ठीक है, ये इस पे जब कोई भी फ्लूइड टकराएगा तो ये परफेक्ट स्ट्रीमलाइन पैटर्न फॉलो करेगा, लाइक दिस, ऐसे करके। स्ट्रीमलाइन टूटेंगी नहीं, बिल्कुल एक पैटर्न फॉलो करेंगी, ऐसे नीचे की तरफ भी होगा बेटा। इसको क्या बोलते हैं? स्ट्रीमलाइन बॉडी। तो देखो स्ट्रीमलाइन बन रही है बाकायदा, प्रॉपर दिखाई दे रही है। This is what we call the streamlining, यानी कि स्ट्रीमलाइनिंग यानी हमने इस तरह की बॉडी डिजाइन करी है कि वो स्ट्रीमलाइन को फॉलो कर रही है, मतलब स्ट्रीमलाइन टूट नहीं रही, स्ट्रीमलाइन परफेक्टली उस पर चल रही है। इसको बोलते हैं क्या? इसको बोलते हैं स्ट्रीमलाइन बॉडी। और देखें जरा एग्जांपल, और देखो आपने कार देखोगे बेटा, रेसिंग कार, ऐसे करके पैटर्न होता है उनका। देखो ये कार ऐसी क्यों बनाई जाती है? इसीलिए बनाई जाती है। This is what aerodynamic जो शेप है इसका। अब यहाँ पे क्या हुआ, फ्लूइड टकराएगा तो परफेक्ट स्ट्रीमलाइन बनाएगा वो, ऐसे करके स्ट्रीमलाइन पैटर्न फॉलो करेगा लाइक दिस। बात समझ आ रही नहीं आ रही है? एक स्ट्रीमलाइन पैटर्न को फॉलो करेगा बिल्कुल इस तरह से। ये कैसी बॉडी है? ये हमारी एक स्ट्रीमलाइन बॉडी है। कैसी बॉडी है? स्ट्रीमलाइन बॉडी, है ना, क्योंकि यहां से हमारा फ्लूइड आ रहा था ऐसे करके, है ना। या उल्टा सोचो, एयर रुकी हुई थी, कार ऐसे करके जा रही थी तो उसके ऊपर फ्लो ऐसे फ्लो किया, एरोप्लेन जा रहा था ऐसे ऐसे फ्लो फ्लो किया तो ऐसे करके स्ट्रीमलाइन बनी उसके ऊपर, है ना। आगे सुनेंगे जरा पूरी बात मेरी। अब अब आ जाओ बेटा ट्रक। ट्रक कौन सा? चौड़ा वाला, ये चौड़ा वाला ट्रक, ये ये ट्रक भैया, ये ट्रक कैसी बॉडी है? Bluff body. क्यों है ब्लफ बॉडी? समझो, एकदम बिल्कुल फ्लैट सरफेस आगे से इसकी, बिल्कुल सीधा सीधा जाके टकरा रहा है। तो ये क्या है? ये हमारी एक ब्लफ बॉडी है। कैसे? इससे जब स्ट्रीमलाइन टकराएंगी, इससे फ्लूइड की स्ट्रीमलाइन टकराएंगी, यहाँ से जब एयर टकराएगी तो खुद ही सोच के देखो क्या होगा, खुद ही सोच के देखो क्या होगा, क्या होगा, वो स्ट्रीमलाइन टकरा के इधर निकल जाएंगी और बीच में कचड़ पचड़ हो जाएगी तब मैं ऐसे करके। तो इन्होंने स्ट्रीमलाइन को रोक दिया। अब जो स्ट्रीमलाइन फॉलो ही नहीं कर पाएगी, यहाँ पे क्या स्ट्रीमलाइन एक पाथ मिल रहा है उनको निकलने के लिए, बात समझो मेरी, एक पाथ मिल रहा है उनको निकलने के लिए, एक स्मूथ पाथ मिल रहा है कि भैया तुम टूटो मत, तुम थोड़ी सी हल्की सी डाइवर्ट हो जाओ बट निकल जाओ। That is what we call streamlining और स्ट्रीमलाइन बॉडी, करेक्ट है। यहाँ पे स्ट्रीमलाइन के को उसके पाथ ही चेंज कर दिया उसने, तू इधर जा भैया, तू इधर जा, फ्लो चेंज हो गया। कितना ज्यादा प्रेशर फील होगा इसको सोचो, यहाँ पर ये प्रेशर लगाएगा इस पर, आगे, आगे चल के सीखेंगे, यही चीज सीखने आए हम लोग, यही सिखाऊंगा आगे चल के। तो ऐसी बॉडी को फ्लो करने में दिक्कत होगी, रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा होगा क्योंकि एयर का ड्रैग बहुत, एयर का प्रेशर ड्रैग बहुत ज्यादा लगेगा। सीखेंगे आगे चल के, एयर का ड्रैग बहुत ज्यादा लगेगा इस पर। कौन सा ड्रैग? प्रेशर ड्रैग, पढ़ेंगे भी थोड़ी देर में। इसमें नहीं लगेगा क्योंकि ऐसे करके निकल जाएगी, ऊपर से निकल जाएगी, एक प्रॉपर उसके पाथ को फॉलो, स्ट्रीमलाइन बनी रहेगी। यहाँ पे स्ट्रीमलाइन की ऐसी तैसी करती है हमने, ठीक है। और देखो कोई बड़ी सी बिल्डिंग है, कोई बड़ी सी बिल्डिंग है, बड़ा सा बिल्डिंग स्काई स्क्रैपर है, स्काई स्क्रैपर मतलब बहुत बड़ी बहुमंजिला इमारत, ठीक है, बहुमंजिला इमारत है हमारे पास, समझो जरा। इस बहुमंजिला बिल्डिंग पे है, बिल्डिंग है कोई, ठीक है, ये एयर आ रही है, बढ़िया स्ट्रीम लाइन आ रही है चल के, ठीक है, ये रही। अबे टकराई इससे, क्या हुआ, तितर बितर हो गई सब स्ट्रीम लाइन, बात समझ में आ रही है, टकरा टकरा के खराब हो गई, कोई पैटर्न नहीं हो रहा, बहुत ज्यादा फोर्स लगेगा बिल्डिंग के ऊपर, है लगेगा ही नहीं लगेगा। तो ये क्या है हमारी ब्लफ बॉडी। कैसी बॉडी, ब्लफ बॉडी। वो बॉडी, वो बॉडी जो स्ट्रीम लाइन पैटर्न को फॉलो नहीं कर पा रही है वो क्या कहलाती है, स्ट्रीम लाइन पैटर्न का मतलब होता है लेयर बाय लेयर फ्लो करना एक तरह से, है ना, लेयर में चलना। तो लेयर की ऐसी तैसी कर दी उसने इन बॉडीज ने, तो इनको बोलते हैं ब्लफ बॉडी। ऊपर वाली दोनों बॉडी कैसी है बेटा, ऊपर वाली दोनों बॉडी हमारी स्ट्रीमलाइन बॉडी है, और नीचे वाली बॉडी दोनों बॉडी कैसी है बेटा, ब्लफ बॉडी। आया समझ में, आया समझ में मेरे मित्रों? छाप लो फटाफट, मजा आ गया कि नहीं आ गया, छापो फटाफट मेरे बच्चों। चलिए ओके, तो इस इसीलिए बेटा ये कार की शेप ऐसी रखी जाती है, रेसिंग कार वगैरह की शेप ऐसी, वरना प्रेशर इतना ज्यादा लगेगा कि वो रेस नहीं लगा पाएंगे। यहाँ पे फील करो जरा, प्रेशर इतना ज्यादा लगा रही होगी एयर, और ये, ये मान लो आपकी ट्रक है, ये ट्रक है, इस ट्रक को इधर जाना है तो इधर से बहुत ज्यादा प्रेशर लग रहा होगा, ठीक है, बहुत ज्यादा प्रेशर फोर्स फील कर रहा होगा वो, दिक्कत होगी उसको आगे चलने में, ठीक है। चलिए हेडिंग डालेंगे, next topic, concept of, concept of lift and drag force, ठीक है, concept of, concept of lift and drag force, concept of lift and drag force, very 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 important, ठीक है। तो इसको समझने के लिए क्या करेंगे, इमेजिन करेंगे हमारे पास कोई एक बॉडी है, लाइट इमेजिन ये बॉडी है कोई, ठीक है, और ये यहां से हमारा फ्लो आ रहा है, फील करा दूंगा बेटा, पेशेंस रखना थोड़ा सा। तो ये फ्लो आ रहा है यहाँ पे, तो ये बॉडी है, इस बॉडी पे बेटा मैंने कोई भी एक आर्बिट्रेरीली एरिया मान लिया, मान लो ये रहा, this elemental small area is DA, ये कोई एक डीए एरिया है, ठीक है, और ये एरिया वर्टिकल से वर्टिकल मेरा एक रेफरेंस है, रेफरेंस मान लिया मैंने। ये एरिया वर्टिकल से एक थीटा एंगल बना रहा है, थीटा एंगल। ये एरिया, ये एरिया यानी ये अगर वर्टिकल है, ये वर्टिकल है तो एरिया किसी थीटा एंगल पे है। मतलब ऐसा समझे पेन अगर ऐसा है एरिया, मेरे हाथ को देखेंगे सब लोग, है ना, तो ये पेन हो गया वर्टिकल, वर्टिकल से थीटा एंगल पे है वो एरिया। ऐसा ही मेरा हाथ समझो थीटा एंगल पे दिखाई दे रहा नहीं दे रहा। चलो आगे देखो, अब इस एरिया पे दो तरह के फोर्स लग रहे होंगे बेटा, सबकी निगाह सामने। एक फोर्स जो इस एरिया पर लग रहा होगा वो होगा बेटा क्या, ये एरिया हो गया, ऐसे करके हवा आ रही है मान लो, ऐसे ऐसे इमेजिन करो, डरो रटो मत, हवा ऐसे करके आ रही है, तो हवा जब इस पर चल टकरा रही होगी तो वो दो तरह से टकराएगी, एक तो उसके पैरेलल होकर गुजर रही होगी, एक वो नॉर्मल फोर्स लगा रही होगी इस पर, ठीक है। तो जो नॉर्मल वाला पार्ट होगा फोर्स का, सी केयरफुली, जो नॉर्मल वाला पार्ट होगा ये, इस फोर्स को मैं कैसे रिप्रेजेंट कर सकता हूं बेटा, इधर आओ, this is the normal component जो हमारे एरिया पर लग रहा होगा, और एक होगा जो इसके पैरेलल गुजर के जा रहा होगा। कोई दिक्कत? दोबारा सुनेंगे। एक एरिया है कोई, फ्लो यहां से चल के आ रहा है, ऐसे करके ऐसे करके फ्लो चल के आ रहा है सीधा सीधा, उसके सामने एक एरिया रखा हुआ जो वर्टिकल से इंक्लाइंड प्लेन पे है। कोई दिक्कत है? बिल्कुल इजी समझना। अब अब ये टकरा रहा है तो प्रेशर भी तो लगा रहा होगा, pressure always act perpendicular to perpendicular to the surface, तो ये परपेंडिकुलर लग रहा है, इसका ये जो प्रेशर फोर्स इसको नाम दे दिया मैंने P D A P D A P D A, ठीक है। एक सेकंड बच्चों, हाँ तो मैं क्या बता रहा था, मैं ये बता रहा था बच्चों, अरे यार एक सेकंड बच्चों, माफी चाहूंगा, थोड़ा सा ना एक आपकी एप्लीकेशन में प्रॉब्लम चल रही है ना, तो उसके लिए मेरे वो चल रही है, तो एक ओटीपी भेजना है मुझे, बस दो मिनट दे दो बच्चों, just wait a second please, है ना।
चलो I am so sorry, वो ओटीपी था वो मेरे फोन पे आना था इसलिए बेटा, है ना, वो भेज दिया मैंने। चलो तो thank for your patience. तो मैं क्या बता रहा था बेटा, तो एक बॉडी ऐसे करके इंक्लाइंड और ये ऐसे करके प्लेन है, मतलब वर्टिकल से हमने वर्टिकल आप कहीं से भी मान सकते हो, मैंने वर्टिकल मान लिया, एक रेफरेंस मान लिया है। तो ऐसे करके फ्लूइड टकराएगा तो टकराएगा तो आप खुद फील करो ना, तो एक प्रेशर भी तो लग रहा होगा, तो परपेंडिकुलर प्रेशर लगेगा और पैरेलल शियर लगेगी। तो प्रेशर मैंने पी मान लिया, एरिया हो गया डी है, तो ये बन गया फोर्स। तो ये क्या हो गया हमारा, एक प्रेशर फोर्स एक्ट कर रहा है और यहाँ पे एक शियर स्ट्रेस लग रही है इनटू डी ए, ये क्या बन गया हमारा, ये हमारा शियर फोर्स बन गया। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? जल्दी बताओ, बन गया कि नहीं बन गया? बिल्कुल बन गया गौरव सर। अब ध्यान से सुनना मेरे बच्चों, अब हमें समझना है कि लिफ्ट और ड्रैग होता क्या है, ठीक है, ध्यान से सुनो। तो ये हमारा फ्लो है, ठीक है, ये हमारा फ्लो है। मान लो ये स्टैटिक बॉडी है, फ्लो ऐसे चल के आ रहा है, या मान लो फ्लो रुका हुआ है, बॉडी भाग रही है, एक ही बात है बेटा। कार भागेगी, समझो कार भाग रही है, एरोप्लेन भाग रहा है, तो उसके लिए एयर क्या स्टिल एयर मानी जाएगी, रुकी हुई एयर मानी जाएगी, तो भी सेम पैटर्न बनेगा। या एयर चल रही है, कार रुकी हुई है, तो भी सेम पैटर्न बनेगा। बात समझ आ रही है? मतलब ये जो पीछे मैंने डायग्राम बनाया ना ब्लॉक बॉडी वाले, मान के चलो कार रुकी हुई है, एयर आ रही है चल के, कार स्टैटिक है, एयर चल के आ रही है, तो भी सेम पैटर्न बनेगा, तो भी सेम फोर्स लगेगा, सेम is everything. या एयर रुकी हुई, कार चल के जा रही है, तो भी सेम बात बनेगी। तो ये कहना चाह रहा हूं मैं, तो फ्लो का मीनिंग यहाँ पे ये है, या तो बॉडी चल रही होगी या फिर या फिर फ्लो टकरा रहा होगा आगे। गॉट it? एक ही बात है वो, या तो बॉडी को चला के ले जाओ या फिर बॉडी स्टैटिक रखो इसको चलाओ, एक ही बात है यार। मतलब ड्रैग फोर्स ऐसा थोड़ी है कि रुकी बॉडी पे नहीं लग सकते, रुकी बॉडी पे लग सकते, बॉडी रुकी हुई है, हवा चल के आ रही है तो अभी ड्रैग फोर्स लगेगा, है ना। या एयर तो रुकी हुई है, कार चल के जा रही है, तो भी एक ही बात है, सेम चीज है वो, समझ पा रहे हैं? अरे मेटल कटिंग पढ़ाई थी, अब टूल को वर्क पीस पे जाके मारूं या वर्क पीस को टूल पे मारूं, कटेगा टूल ही, कटे, कटेगा वर्क पीस ही, पता है ना, पता है, पता है कि नहीं पता? अरे भाई ये टूल है, ऐसे टर्निंग करनी है मुझे, है कि नहीं? या मुझे मान लो शेपर पे कुछ काम करना है, तो मैं या तो टूल को होल्ड कर लूं, वर्क पीस को ऐसे लेके आ जाऊं तो भी वर्क पीस कटेगा, या मैं वर्क पीस को होल्ड करूं टूल को ऐसे लेके जाऊं, एक ही बात है। समझ में आ गया? तो मैं यही समझा रहा हूं। अब देखो आगे, तो कोई भी बॉडी है, चाहे वो स्टैटिक हो चाहे वो मोशन में हो, उस पर इस तरह से फ्लो के डायरेक्शन में फोर्सेस लग सकते हैं, ठीक है। अब सुनो जरा ध्यान से, ये हमारी फ्लो की डायरेक्शन, ये हमारा कौन है, ये हमारी फ्री फ्री स्ट्रीम वेलोसिटी है। यहाँ पे ये कौन है, हमारी फ्री स्ट्रीम वेलोसिटी जो इससे आके टकरा रही है, यानी कि हमारा फ्लो इस डायरेक्शन में हो रहा है। This is the flow direction, mind it please, this is a flow direction, this is the flow direction. क्या है ये? Flow direction, mind it please, ये है हमारी फ्लो की डायरेक्शन। अब ये चूंकि फ्लो की डायरेक्शन है मेरे बच्चों, अब सुनो आगे कहानी, this is the flow direction. अब अगर कोई फोर्स फ्लो डायरेक्शन के फ्लो डायरेक्शन के परपेंडिकुलर एक्ट करता है, ठीक है, a force which is acting perpendicular to the flow direction, उसको बोलते हैं बेटा लिफ्ट फोर्स। क्या बोलते हैं? लिफ्ट फोर्स। क्या बोलते हैं? Lift force. A force, ऐसे लिख लो उसको, ऐसे लिखो, force force acts perpendicular to flow direction. Flow की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर जो फोर्स एक्ट करता है उसको क्या बोलते हैं? Is called is called is called lift force. क्या बोलते हैं बेटा उसको हम? लिफ्ट फोर्स, ठीक है। Force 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 acts acts force acts in parallel direction to the flow. Force force acts parallel to the flow, parallel to flow direction is called drag force, is called drag drag force, ठीक है। वो फोर्स जो फ्लो की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर एक्ट करता है उसको बोलते हैं लिफ्ट फोर्स। वो फोर्स जो पैरेलल एक्ट करता है उसको बोलते हैं ड्रैग फोर्स। कोई दिक्कत किसी को? कोई दिक्कत किसी को बेटा? अरे कोई दिक्कत किसी को बेटा? जल्दी बता दो। आया समझ में? आया समझ में? छापो फटाफट। अब मेरे बच्चों ये जो मैं देख रहा हूं ये दोनों ही फ्लो, ये दोनों ही फोर्स ना तो फ्लो के पैरेलल एक्ट कर रहे हैं ना ही परपेंडिकुलर। ये तो कुछ इंक्लाइंड इंक्लाइंड जगह पे लगे हुए, चेक करो, चेक करो ये कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है, दोनों इंक्लाइंड है। तो पहले हम इनके कंपोनेंट निकालेंगे। कैसे निकालेंगे इधर देखो बेटा, मैं अब दो कंपोनेंट निकालने जा रहा हूं। इस पीडीए का एक कंपोनेंट ये बनेगा और एक कंपोनेंट ये बनेगा, ठीक है। तो ये कंपोनेंट मैं अगले पेज पे दिखा दूं, कोई दिक्कत तो नहीं है। इधर आ जाओ, अगले पेज पे देख लेते हैं मेरे बच्चों। ये देखो, ये था हमारा वो रेफरेंस प्लेन है ना, वर्टिकल वाला। अब मेरे दो कंपोनेंट बन जाएंगे, एक कंपोनेंट तो बन जाएगा बेटा ये, और एक कंपोनेंट बन गया ये। ये किसका है बेटा? ये दो कंपोनेंट मैंने बना लिए किसके? ये बन गया पी डी ए, चेक करेंगे पी डी ए बेटा ये एंगल थीटा मान लो ये वाला, if this angle is theta तो बेटा ये वाला एंगल 90 माइनस थीटा होगा तो ये एंगल भी थीटा होगा, ठीक है। This angle is also theta. Check कर लो आराम से, चेक कर लो। मैंने इस वाले एंगल को थीटा मान लिया है ना, वर्टिकल थे तो ये वाला और ये दोनों एक दूसरे के 90 डिग्री पे है, क्योंकि एक परपेंडिकुलर टू सरफेस है, एक पैरेलल टू सरफेस, तो 90 डिग्री पे है दोनों ये, तो ये एंगल बचेगा 90 माइनस थीटा, और ये बेटा हमारा हॉरिजॉन्टल है तो ये वर्टिकल है, तो ये वाला एंगल बचेगा थीटा। चेक कर लो आराम से, ठीक है। तो ये वाला कंपोनेंट क्या बन जाएगा P D A cos theta, ये बनेगा P D A sine theta, ठीक है। तो ये बन गया P D A cos theta और ये कंपोनेंट बन जाएगा P D A sine theta. Similarly एक और कंपोनेंट है हमारे पास, एक और मतलब फोर्स है, ये रहा, ये हो गया हमारा वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल। अब इधर आओ फटाफट से। अब अगर मैं इस वाले फोर्स के दो कंपोनेंट करूं तो एक कंपोनेंट बनेगा tau D A cos theta, tau D A sine theta, ठीक है। तो ये बन जाएगा tau D A cos theta, ये बन जाएगा टाउ डी ए साइन थीटा, दिख रहा है बेटा। तो ये बन गया टाउ डी ए साइन थीटा और ये बन गया tau D A cos theta, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मुझे बॉडी पर टोटल फोर्स पता लगाना है। क्या लगाना है, मुझे बॉडी पर टोटल फोर्स पता लगाना है। तो मेरे मित्रों इधर आओ, अगर मैं आपसे बोलूं what is the drag force, drag force है force acts in parallel direction. तो कितने फोर्स एक्ट कर रहे हैं पैरेलल डायरेक्शन में, एक ये और एक ये, यानी कि total small D A, small drag force, ध्यान देंगे स्मॉल एफ डी, ठीक है, मतलब ए एलिमेंटल ड्रैग फोर्स, क्योंकि ये छोटे छोटे एलिमेंट है अभी, ठीक है। तो टोटल अभी इस छोटे से एरिया पर लगने वाला, इस एरिया पर लगने वाला टोटल ड्रैग फोर्स कितना हो गया, PDA cos theta plus P P tau DA sine theta. Check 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 करो, चेक करो, तो क्या हो गया, PDA cos theta, PDA cos theta plus tau DA sine theta. ये हो गया छोटे से एरिया पे लगने वाला ड्रैग फोर्स। मुझे पूरी बॉडी पे चाहिए, मैं चाहता हूं मेरी पूरी बॉडी पे ड्रैग फोर्स पता चले मुझे। तो मैं क्या करूंगा बेटा, उसको इंटीग्रेट करूंगा। क्या करूंगा, इंटीग्रेट। तो जब मैं इसको इंटीग्रेट करूंगा बेटा, यहां से आने वाला है मजा। जब मैं इसको इंटीग्रेट करूंगा, जब मैं इसको इंटीग्रेट करूंगा तो बेटा ये बन जाएगा टोटल एफडी, और इसको इसी फॉर्मेट में लिखा रहने दो, that is क्या, इसी फॉर्मेट में छोड़ दें क्या, इसी फॉर्मेट में छोड़ दो, तो ये बन जाएगा total P D A cos theta plus tau dA sine theta. This is the total drag force acting on that particular body. अभी चुपचाप लिखते जाना, आप सोच रहे होंगे अरे सर ये क्या कर दिया, बिल्कुल सेम चुपचाप ऐसे लिखा रहने दो, अभी कुछ मत सोचो, अभी चुपचाप सुनते जाओ मुझे। सिमिलर मैनर में बेटा अगर मुझे लिफ्ट फोर्स निकालना है बॉडी पे तो स्मॉल एलिमेंटल लिफ्ट फोर्स क्या बनेगा, एफ एल लिख रहा हूं बेटा सफिक्स में, है ना, क्या बनेगा बेटा ध्यान दो, ये ऊपर एक्ट कर रहा है टाउ डीए कॉस थीटा और ये नीचे एक्ट कर रहा है तो क्या लगेगा, माइनस, डिफरेंस लिया जाएगा बेटा कितना, पी डीए साइन थीटा। ठीक है, अब मित्रों मुझे चाहिए टोटल फोर्स, तो इंटीग्रेट कर दूंगा बेटा मैं, जैसे मैं इंटीग्रेट करूंगा तो मुझे मिल जाएगा total lift force equal to tau dA cos theta minus P dA sine theta. अभी चुपचाप से लिखते जाओ, अभी आपको फील कराऊंगा, टेंशन नहीं लेनी अभी, लिखो पहले, लिखो पहले, मजा आने वाला है, मजा आने वाला है मित्रों, मजा आने वाला है, मजा आने वाला है। फील कराऊंगा, फील अभी दिखेगा आपको, ये बाकायदा दोनों फोर्स दिखेंगे अभी, दो मिनट का वेट करें, छापो पहले यहां तक फटाफट से, छाप लो पहले यहां पे जल्दी से, डन। अब देखो बच्चों, अब मैं आपको कुछ केसेस समझाता हूं और उन केसेस के बाद आपको आ जाएगा मजा। यानी कि अब जरा ध्यान देना, इसमें दो तरह के फोर्सेस इन्वॉल्व है बेटा, ठीक है। ये हमारा क्या है, जैसे इधर आ जाओ, इसको देखो, F D, F D is the total drag force acting on the body. इसमें एक है प्रेशर वाला पार्ट, एक है शीयर वाला पार्ट, यानी कि फ्रिक्शन वाला पार्ट। शीयर मतलब टेंजेंट बनाते हुए जाता है उसको शीयर बोलते हैं, करेक्ट है। तो अगर मैं टोटल ड्रैग फोर्स की बात करूं बॉडी पर, तो वो दो चीजों से मिलकर बनाए, किससे, एक बनाए प्रेशर की वजह से और एक बनाए फ्रिक्शन की वजह से, इसीलिए इस कंपोनेंट को बोला जाता है प्रेशर ड्रैग, यानी कि टोटल ड्रैग फोर्स का वो पार्ट जो प्रेशर की वजह से आ रहा है, प्रेशर की वजह से, प्रेशर भी तो लगेगा कोई चीज पर आप फूंक मार, अब आप फूंक मारते हो, फूंक मोमबत्ती बुझाइए तो मोमबत्ती भी प्रेशर फील होता है, है कि नहीं। आपके गालों में कोई बहुत तेज हवा मारेगा तो यहाँ पे गाल में गड्ढा बनेगा, आपके प्रेशर फील हो रहा है आपको, है ना। तो एक जो ड्रैग फोर्स फील हो रहा है हमें वो है pressure drag part of the force, और एक जो फोर्स फील हो रहा है हमें वो शीयर, शीयर या फ्रिक्शनल ड्रैग। तो ये क्या बन गया मेरा फ्रिक्शनल ड्रैग। सेम here जो लिफ्ट फोर्स है उसके भी दो कंपोनेंट है, एक कंपोनेंट कौन सा हमारा फ्रिक्शनल ड्रैग और एक कंपोनेंट हमारा प्रेशर, ड्रैग मत बोलना सॉरी, एक है फ्रिक्शनल लिफ्ट और एक क्या है ये प्रेशर लिफ्ट। बात समझ में आ रही है? इसके भी दो पार्ट है बेटा, भाई लिफ्ट फोर्स है ना, तो इसमें एक फ्रिक्शन की वजह से लिफ्ट पार्ट आ रहा है और एक हमारा किसकी वजह से आ रहा है, एक हमारा प्रेशर की वजह से पार्ट आ रहा है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? सेम ड्रैग में कितने हैं, एक हमारा प्रेशर ड्रैग और एक हमारा फ्रिक्शनल ड्रैग। समझ गए? छापो बेटा यहां तक जल्दी से, ठीक है। तो ये हमारा प्रेशर वाला पार्ट है, ये हमारा फ्रिक्शन वाला पार्ट है। सेम here, ये फ्रिक्शन वाला पार्ट है, ये प्रेशर वाला पार्ट है लिफ्ट में, ये ड्रैग में। अब दिखाता हूं आपको कुछ मैं केसेस, देखो फटाफट से। मित्रों, कभी आपने कार में, रेलगाड़ी में, बस में सफर किया होगा, पक्का किया होगा, है ना। अब मैं आपको एक ऐसा केस दिखाने वाला हूं कि आप बोलोगे प्रभु जी मजा आ गया। इधर आओ दोस्तों, आप कार में जा रहे हो, ठीक है, कार में जा रहे हो और कार मान लो बहुत तेज स्पीड में चल रही है, कम से कम सौ की स्पीड में चल रही है, सौ सवा सौ तक चल रही है, इतना चलाना मत कभी, बट बता रहा हूँ, मान लो हाईवे पे जा रहे हो, एक्सप्रेस हाईवे पे, तो कार का विंड सीट वो, वो नीचे करना शीशा, उससे अपना हाथ बाहर निकालना ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके हाथ बाहर निकालना। अब इस हाथ बाहर, इस हाथ को, अब ये आपका जो हाथ है ये, ये हो गई बॉडी, इस बॉडी को इमेजिन करो, आपके पंजे को बस। अब हाथ दो तीन तरीके से निकाला जाएगा, कैसे? या तो आप ऐसे ऐसे हाथ निकालोगे, फील करना रहा ऐसे, या फिर आप हाथ ऐसे निकालोगे ऐसे, यानी कि एयर कैसे आ रही होगी, एयर एयर आ रही होगी ऐसे, सीधी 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 सीधी, है ना। समझो एयर, एयर का जो फ्लो होगा वो ऐसे सीधा सीधा होगा, है ना। आप, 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 आपका हाथ है ये ऐसे रखा हुआ आपने, तो पहले एयर के फ्लो को समझो। आप कार में ऐसे जा रहे हो सीधे, एयर आपकी कार के ऐसे जा रही होगी, यानी कि आपकी तरफ से एयर इधर जा रही है, ऐसे इमेजिन करो, आपके तरफ से एयर इस, इस व्हाइट बोर्ड में घुस रही है, ऐसे इमेजिन करते हैं, और ये मेरा हाथ है, तो आप ऐसे करके बैठे हुए कार में बैठे हुए हाथ बाहर निकालना है ऐसे करके। तो दो तीन तरीके से हाथ निकलेगा, या तो आप ऐसे हाथ निकालोगे, या फिर ऐसे निकालोगे, या फिर इंक्लाइंड निकालोगे, ठीक है। तो देखो तीन केस बन रहे हैं, या तो आप ऐसे निकालोगे पूरा वर्टिकल, या फिर आप ऐसे हॉरिजॉन्टल निकालोगे, या फिर आप इंक्लाइंड निकालोगे। समझ में आ रहा है? ये हो गया पूरा वर्टिकल, ऐसे देखो ऐसे वर्टिकल, या फिर पूरा फ्लैट जीरो एंगल, और या फिर इंक्लाइंड। क्लियर है? इंक्लाइंड ऐसे, ओके। तो बेटा आपको कुछ फोर्सेस फील होंगे, और देखो ये सारे फोर्सेस आपको फील कराने वाला हूं, इधर आओ फटाफट से। तो पहला केस लेते हैं, when when when, ध्यान देंगे, पहला केस ले रहा हूं मैं, जब हमारा, जब हमारा जो ये हो गया फ्लो, फ्लूइड फ्लो, यानी ये तो हमारी फ्लो की डायरेक्शन हो गई, यानी कि हमारी एयर की डायरेक्शन है, और इधर से आपने रखी एक बॉडी इस तरह से, बेटा ध्यान देंगे, ये हो गई एक बॉडी, ये मैंने एक बॉडी मान ली, ये रही, है ना। समझना बात की करेगी बेटा, कोई मुझे बताएगा एंगल कितना बना? एंगल पहले इस थीटा की बात कर रहा हूं मैं, वर्टिकल आपका रेफरेंस है, इसको ऐसे रहने दो। आपकी बॉडी पहले ऐसी थी, ऐसे इंक्लाइंड थी, तब जाके थीटा एंगल बना दिया ऐसे करके, समझ में आ रहा है? वर्टिकल से थीटा एंगल बनाते, अब बॉडी ऐसी कर दिया आपने, एंगल कितना हो गया? 90 डिग्री। कितना हो गया? यानी ये जो एरिया है ऐसा हो गया, एरिया जो है ऐसा हो गया। तो यही तो हुआ इस केस में, कहां गया? ये रहा आपका एरिया, ऐसा हो गया, ऐसा। समझ में आ रहा? समझना, एक एक चीज समझना, बारीकी समझना। यानी कि इस केस में थीटा कितना हो गया बेटा? थीटा हो गया 90 डिग्री। अब जरा ड्रैग फोर्स को समझते हैं, समझना जरा, इधर आओ। जैसे थीटा 90 डिग्री हुआ, ड्रैग फोर्स दे रहा बेटा, थीटा 90 डिग्री होते ही, थीटा 90 डिग्री होते ही ये वाला पार्ट क्या हो गया? प्रेशर ड्रैग वाला पार्ट क्या हो गया? जीरो जीरो जीरो। तो थीटा 90 डिग्री होते ही बेटा जो प्रेशर ड्रैग है, यानी कि रो क्या था, क्या था? PDA cos theta, PDA cos theta, PDA cos theta, ये वाला पार्ट 90 रखते क्या हो गया? जीरो हो गया। हो गया कि नहीं हो गया? यानी आपके पास अब जो टोटल ड्रैग फोर्स बचा वो केवल frictional component of drag force है। और इट इज वेरी ऑब्वियस, सोच के देखो ये बॉडी अब ऐसे जा रही है ऐसे, तो इस बॉडी पे क्या लगेगा? इस बॉडी पे इस तरह से, अब ये एक तरह की स्ट्रीम लाइन बॉडी कोई बहुत पतली सी है ना, तो इस पर इस तरह से स्ट्रीम लाइन बनती हुई जाएंगी, इस तरह से boundary layer बनती हुई जाएगी, और केवल और केवल एक शीयर लगाएगी, शीयर लगाएगी, शीयर लगाएगी। बात समझ आ रही है? इसीलिए, इसीलिए इस बॉडी पे जो ड्रैग फोर्स है वो केवल और केवल किसकी वजह से? फ्रिक्शनल शीयर की वजह से। किसकी वजह से? फ्रिक्शनल शीयर की वजह से। बात समझ आ रही कि नहीं आ रही है? तो यहां पे हमारा जो एफडी होगा वो क्या होगा, जल्दी बता दो। फ्रिक्शनल ड्रैग। कौन सा ड्रैग? फ्रिक्शनल ड्रैग या शीयर ड्रैग, ठीक है, फ्रिक्शनल ड्रैग या शीयर, फ्रिक्शनल ड्रैग या फिर शीयर ड्रैग। ओके, और आप फील कर लेना, आपको बहुत ज्यादा दर्द वर्द नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्यों नहीं होगा बताओ? क्योंकि शियर स्ट्रेस की वैल्यू बहुत कम होती है यहाँ पे, है ना। तो आप अपने हाथ को अगर कार में से ऐसे जा रहे हो और ऐसे करके ऐसे कर दिया आपने, मतलब बिल्कुल फ्लो आपकी कार हाथ के हथेली से ऊपर जा रहा है, तो आपको ज्यादा फीलिंग नहीं आएगी यहाँ पे, ऐसा ज्यादा दर्द वर्द नहीं होगा। करेक्ट है। अब दूसरा केस देखो फटाफट से। अब देखो केस टू, अभी देखो, अभी आप बोलोगे अरे गुरुदेव अब घुस गया भेजे में, अब तो ऐसा घुस गया, मजा आ गया, इधर आओ। अब देखो केस टू, केस टू क्या है? When theta equal to zero. Theta equal to zero का मीनिंग ये है, थीटा इक्वल टू जीरो का मीनिंग ये है बेटा, ये आपको जो एरिया आपने इंक्लाइन रखा हुआ था वो सीधा हो जाए बिल्कुल, यानी ये आपका वर्टिकल था, ये वर्टिकल था, पहले थीटा एंगल आ रहा था, फिर अभी जीरो एंगल, अभी 90 आया, अब क्या जीरो एंगल, मतलब, मतलब ऐसा फ्लो, फ्लो के परपेंडिकुलर, बॉडी आपके फ्लो के परपेंडिकुलर हो गई। अब पहले बॉडी आपके फ्लो के पैरेलल हो गई थी, अब बॉडी आपकी अब बॉडी जो है वो आपके फ्लो के परपेंडिकुलर हो गई बेटा। तो जैसी बॉडी आपके फ्लो के परपेंडिकुलर होगी बेटा, आप ध्यान दो, अब आपका पहले हम फ्रिक्शनल ड्रैग फोर्स की बात कर रहे हैं, अब जैसे ही बेटा जीरो एंगल बनेगा, अब ये वाला पार्ट जीरो हो जाएगा, अब क्या बचेगा? केवल प्रेशर ड्रैग बचेगा। तो देखो जरा ध्यान से, जैसे ही 90 डिग्री हुआ बेटा, zero degree, sorry zero degree, जैसे ही जीरो डिग्री हुआ, यानी आपकी बॉडी कैसी है इस बार, आपकी बॉडी है ये, ये है आपकी बॉडी इस बार, यानी कि खुद ही सोचो ये फ्लूइड इससे कैसे टकराएगा, सोचो जरा, सोचो कैसे टकराएगा इस बार, कैसे टकराएगा इस बार। क्या होगा बेटा, इस बार आपका शीयर वाला पार्ट खत्म हो जाएगा और क्या बचेगा आपके पास, F D is what, pressure drag, यानी कि टोटल जो ड्रैग फोर्स लग रहा है वो प्रेशर की वजह से लग रहा है। खुद ही सोचो, अब ये इससे टकराएगा बेटा, कुछ मत करो, कार में जा रहे हो ना, अभी हाथ ऐसे था, ऐसे कर दो हाथ को, जैसे आप हाथ ऐसा करोगे बेटा, तेज स्पीड में, तेज स्पीड में, तेज स्पीड में, बहुत तेज स्पीड में गाड़ी चल रही है, आपका हाथ पीछे भागेगा। रेलगाड़ी से निकाल के आपका हाथ पीछे भागेगा, आपका हाथ पीछे भागेगा। क्यों भाग रहा है? क्योंकि पूरा जो एरिया उस पर प्रेशर एक्ट कर रहा है, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर स्ट्रीम लाइन आके, मतलब स्ट्रीम लाइन आके टकरा रही है, फ्लूइड इससे आके टकरा रहा है। सोचो ये मेरी उंगली फ्लूइड है, ऐसे आके टकरा रहा है, इससे पूरा का पूरा फ्लूइड ऐसे टकरा रहा है, कितना सारा फ्लूइड है, इतना सारा एरिया है, तो क्या होगा, पीछे भागेगा ये, ये हाथ आपको पीछे भागेगा। क्यों? क्योंकि उस पर बहुत ज्यादा प्रेशर फील होगा आपको। ऐसे कर रहे थे तो केवल प्रेशर जीरो हो गया था, केवल शियर फोर्स लगा था, शियर फोर्स की वैल्यू कम होती है, इसलिए आपका हाथ कहीं नहीं गया, वहीं था, माइंड प्लीज। लेकिन जैसे आपने ऐसा किया, क्या हुआ, अब फ्रिक्शन वाला पार्ट तो हो गया जीरो, लेकिन प्रेशर वाला पार्ट बहुत ज्यादा हो गया। अब पूरा आपका हाथ ऐसे है, सोच के देखो, आप सामने से हवा टकरा रही है इससे बहुत तेजी से, पीछे भागेगा आपका हाथ, समझ में आ रहा है? खिड़की से ऐसे हाथ बाहर निकालना आपको, ऐसे करके लाइक this, पीछे भागेगा पीछे। क्यों? क्यों? प्रेशर ड्रैग लग रहा है उसमें, पूरा का पूरा खेल प्रेशर कर रहा है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? अरे बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? बिल्कुल आ रही है मेरे बच्चों। अब देखो आगे, अब देखो तीसरा केस, जबरदस्त केस, तीसरा वाला, मजा आ जाए तीसरे केस में। तीसरे केस में आपका दिल खुश हो जाए बेटा, इधर आओ। Third case, case third, case third क्या है बेटा? When, when theta is not 90, ठीक है, theta is not 90 not zero, मतलब इंक्लाइंड, ठीक है, मतलब थीटा, थीटा ना तो 90 है और ना ही जीरो है, मतलब इंक्लाइंड, इंक्लाइंड है ना, मतलब कुछ ऐसा केस, ध्यान देंगे, ये वाला जो पहले भी था इस तरह से, आपकी बॉडी अब इंक्लाइंड है लाइक this, है ना। और ये कौन था बेटा, ये था आपका वर्टिकल, यानी वर्टिकल से थीटा एंगल बना दी कुल मिला के, है ना। तो अब आपका जो ये, ये आपका फोर्स की डायरेक्शन, फ्लो की डायरेक्शन है। तो अब जो आपका फ्लो हो रहा है उसमें ड्रैग की मैं फिलहाल अभी बात करूं, लिफ्ट की मैंने बात भी नहीं करी है बेटा। अब यहाँ पे क्या होगा सुनो जानते हैं, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपका ड्रैग जो लगेगा वो दोनों वजह से लगेगा, ठीक है, प्रेशर ड्रैग भी लगेगा क्योंकि कोई सा पार्ट जीरो नहीं होगा, प्लस फ्रिक्शनल ड्रैग भी लगेगा, फ्रिक्शनल ड्रैग भी लगेगा। लेकिन एक चीज और समझो, इधर आओ मेरे बच्चों, यहाँ मैंने केवल एफडी एफडी की बात करी, what about the lift force? Lift force भी साइमल्टेनियसली एक्ट कर रहा है, ऐसा नहीं लिफ्ट फोर्स एक्ट नहीं कर रहा, लिफ्ट फोर्स भी एक्ट कर रहा है। यहाँ पे कहां गया, इधर आओ, इन क्या थीटा जब जीरो था तो ये वाला पार्ट जीरो गया, लिफ्ट फोर्स तो था, था कि नहीं था? जब थीटा 90 हुआ तो ये वाला पार्ट जीरो होगा, ये वाला फोर्स तब भी था, तो लिफ्ट फोर्स तब भी था, बट मैंने केवल ड्रैग के ड्रैग के रेस्पेक्ट में आपको समझा, लेकिन अब मैं लिफ्ट के रेस्पेक्ट में समझाऊं क्यों। इधर आओ बेटा, यहां से हो रही कहानी चालू। जब आपका, जब आपका, ठीक है, जब आपका बॉडी इंक्लाइंड रखा होता है, कैसा रखा होता है, इंक्लाइंड, समझना, बॉडी थोड़ी मैं इस तरह से ले रहा हूं बेटा क्योंकि मुझे एग्जांपल देना है, लाइक दिस इंक्लाइंड। जब आपका फ्लूइड, जब आपकी बॉडी इंक्लाइंड रखी होगी तो बेटा समझना बहुत बेहतरीन केस आने वाला है। अब प्लीज मुझ पे फोकस सबका सामने, इधर आओ। इनिशियल आपने हाथ को ऐसे रखा था, करके देखना बेटा, प्रैक्टिकल खुद करना, कार में बैठ के जब जाओ कभी भी, कार में या किसी बस में या रेलगाड़ी में, रेलगाड़ी में ज्यादा हाथ बाहर मत निकाल लेना, वहां पे खंबे होते हैं, टूट जाएगा हाथ तुम्हारा, ठीक है। तो ऐसे करके आप हाथ निकालना बाहर खिड़की में से, पूरा हाथ मत लेना, थोड़ा सा निकाल लेना। तो आप ऐसे रखोगे तो आपको फ्रिक्शनल ड्रैग फील होगा, ज्यादा ज्यादा कुछ फील नहीं होगा, ठीक है। लिफ्ट भी लिफ्ट भी फोर्स फील हो रहा होगा बट थोड़ा बहुत कम हो रहा होगा। तो लिफ्ट फोर्स क्या है, जो हमारे फ्लो के ऊपर एक्ट करे, परपेंडिकुलर एक्ट करे, मतलब फ्लो की डायरेक्शन में जो फ्लो फोर्स एक्ट करता है उसको ड्रैग फोर्स बोलते हैं, फ्लो के परपेंडिकुलर जो फोर्स एक्ट करता है उसको लिफ्ट फोर्स बोलते हैं। तो मैंने दोनों एग्जांपल लिफ्ट के बारे में बात ही नहीं करी है क्योंकि कम लगता है, लेकिन अब मैं थोड़ी सी लिफ्ट के बारे में बात करने वाला हूं। तो सुनो क्या है, आप जब ऐसा ऐसा हाथ रखोगे तो ड्रैग फोर्स का जो कंपोनेंट होगा वो केवल कौन सा कंपोनेंट होगा, फ्रिक्शनल कंपोनेंट, प्रेशर वाला कंपोनेंट जीरो होगा। लिफ्ट नहीं होगा, लिफ्ट भी होगा बट बहुत रेयर होगा, पता नहीं चलेगा। फिर आपने ऐसे करोगे, ऐसे जब आप ऐसे करोगे तो क्या होगा, तो प्रेश जो हमारा ड्रैग वाला फोर्स है जो कि फ्लो की डायरेक्शन में लगता है, फ्लो यही तो आई है, ये आपकी तरफ से मेरी तरफ ऐसे ऐसे, तो फ्लो की डायरेक्शन में लगने वाला फोर्स को हम ड्रैग फोर्स बोलते हैं। अब इसका शियर वाला कंपोनेंट हो गया जीरो, फ्रिक्शन वाला कंपोनेंट हो गया, केवल प्रेशर लग रहा है। और इस केस में क्या होगा, लिफ्ट फोर्स है, लिफ्ट फोर्स भी है बट कम है, तो ये पीछे भाग रहा है हाथ, पीछे कहां भाग रहा है, पीछे भाग रहा है। अब आप क्या करना, अपने हाथ को ऐसा टेढ़ा कर देना। जैसे उसको टेढ़ा करोगे बेटा, इंक्लाइंड ऐसे या ऐसे, जैसे आपको करना हो करके देख लेना, जैसे उसको टेढ़ा करोगे you will find कि आपका हाथ पीछे तो जाएगा ही, संग संग ऊपर भी जाएगा, ऊपर ऑटोमेटिकली ऊपर जाएगा। ऊपर कौन ले गया उसको भाई, ऊपर कौन ले गया, अरे ऊपर क्यों जा रहा है, वो एंगल की वजह से जा रहा है, सारा खेल एंगल का, क्योंकि हमारा लिफ्ट फोर्स किस पे डिपेंड कर रहा है, चेक करो, हमारा लिफ्ट फोर्स, हमारा लिफ्ट फोर्स एंगल पे डिपेंड कर रहा है भैया, थीटा पे डिपेंड कर रहा है, माइंड इट प्लीज. तो जैसे ही आप, जैसे ही आप अपने हाथ को इंक्लाइंड करोगे हथेली को, यू विल फाइंड आपका हाथ ऊपर जा रहा है। एंड ये प्रैक्टिकल मैंने खुद करके देखा है बेटा, and this the same phenomena, this the same phenomena जो हमारे एरोप्लेन में लगता है। इसीलिए एरोप्लेन के जो विंग्स होते हैं वो इंक्लाइंड बनाए जाते हैं, इसीलिए उस पर लिफ्ट फोर्स एक्ट करता है। आ रही बात समझ में? तो फाइनली मेरे बच्चों यहां पे एंगल की वजह से, क्योंकि एक अप्रोप्रिएट एंगल होता है, उसकी वजह से एक मैक्सिमम लिफ्ट मिलती है। अब मैं क्या चाहूंगा, अगर एरोप्लेन को मुझे उड़ाना है तो ड्रैग कम से कम लगे, ड्रैग वाला फोर्स कम से कम लगे, लिफ्ट ज्यादा से ज्यादा लगे। सोच के देखो जरा, ड्रैग तो कम से कम लगे और लिफ्ट क्या लगे, ज्यादा से ज्यादा लगे। अब एरोप्लेन में ये तो चाहेंगे हम कि हमारा लिफ्ट वाला कंपोनेंट ज्यादा हो, क्योंकि हमें उसको उड़ाना है, ऊपर उड़ाना है। परफेक्ट है ना, यही समझना बस हमें। अब इसीलिए एरोप्लेन में लेके आ रहा हूँ धीरे धीरे आपको मैं, बात समझ में आ रही है। तो जैसे आप हाथ को टेढ़ा करोगे, what you will find, you will find कि वो ऊपर की तरफ जाएगा। चेक कर लेना, आज ही करके देख लेना बेटा। जिसके घर में कार है, कार निकल लेके निकलो, या मोटर बाइक पे भी तेज स्पीड चलाना, तो आपका हाथ पहले तो ऐसे करोगे तो पीछे जाएगा और ऐसे करोगे तो ऊपर जाएगा, ऊपर। अब इसमें भी एंगल है, इसमें भी एंगल है, ऐसे और ऐसे करके दो डिफरेंट चीजें बनेंगी। एक केस में ऊपर जा रहा होगा, एक केस में नीचे आ रहा होगा। वो पता क्यों हो रहा है, इधर आ जाओ, वो इस कंपोनेंट की वजह से, इस कंपोनेंट की वजह से, इस कंपोनेंट की वजह से। इसमें लिफ्ट में एक एक फोर्स नेगेटिव है यानी डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, और एक फोर्स पॉजिटिव है ऊपर एक्ट कर रहा है। यानी कि अगर हमें लिफ्ट ऊपर की तरफ जाना है तो ये वाला कंपोनेंट बड़ा होना चाहिए, यानी कि टेक ऑफ करते time this component of lift should be maximum. Take off का मतलब जब हवाई जहाज उड़ता है, जब हवाई जहाज उड़ता है तो this component of lift force should be maximum, ताकि हमारी ओवरऑल वैल्यू वैल्यू कहती है पॉजिटिव आए, ताकि हमारा हवाई जहाज उड़े। क्योंकि ये वाला कौन सा फोर्स था, ऊपर की तरफ लगने वाला फोर्स। देखो चेक करो, ये रहा है ना, टाउ डी कॉस थीटा। और जब हम हवाई जहाज को उतारना चाहेंगे, यानी कि जब उसको लैंड करना है, तो हम क्या चाहेंगे कि ओवरऑल लिफ्ट फोर्स नीचे एक्ट करे। सही है कि नहीं है, सही है कि नहीं है, सही है, फील हो रहा है, थोड़ा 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 फील हो रहा है। तो हम क्या चाहेंगे कि हमारा लिफ्ट फोर्स ओवरऑल पॉजिटिव हो, कब, जब हम ऊपर जा रहे हो, यानी कि हम टेक ऑफ कर रहे हो। जब हम लैंड कर रहे हो, यानी हवाई जहाज को जब नीचे लेके आना होगा, तो हमारा लिफ्ट फोर्स कैसा होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए। इसलिए बेटा नेगेटिव का साइन आ रहा है। आया मजा, आया मजा, फील हुआ? तो यहाँ पे लिख लो चाहो तो कि लिफ्ट फोर्स हमारा एफ एल होता है, lift force, it should be positive during during take off. Take off के टाइम पे ये पॉजिटिव होना चाहिए, यानी ओवरऑल फोर्स ऊपर होना चाहिए। पॉजिटिव का मीनिंग यहाँ पे क्या है, ऊपर, ऊपर की तरफ है ना, ऊपर, अपवर्ड, अपवर्ड। और overall lift force should be negative if during landing. Landing हम क्या चाहेंगे, हमारा हवाई जहाज नीचे आए, तो लैंडिंग के टाइम पे इस तरह से एंगल को सेट किया जाता है कि वो नीचे की तरफ एक्ट करता है, इसीलिए हवाई जहाज धीरे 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 नीचे आता है। आ रही बेटा बात समझ में, मजा आ रहा है, फील हो रहा है थोड़ा थोड़ा। और ये साइमल्टेनियसली दोनों एक साथ एक्ट करते हैं। अभी ऐसा नहीं है कि हवाई जहाज सीधे नीचे क्यों नहीं आ रहा भाई, सारे फोर्स एक साथ लग रहे हैं बेटा, ड्रैग व्रैग सब संग चल रहा है, ठीक है, बट अप्रोप्रिएट एंगल के हिसाब से हम चेक करेंगे कि हमें मैक्सिमम क्या चाहिए, ठीक है। नाउ अब बेटा वापस आओ, अभी अभी पानी, अभी पानी, अभी कहानी खत्म नहीं हुई, इधर आओ, ठीक है। अब इसी चीज को जरा सोच के देखो बेटा, इसी चीज को जरा सोचना। अभी आप बोलोगे अरे गुरुदेव ये चक्कर था, अब मैं समझ गया कि एयर फॉइल ऐसी क्यों बनाई जाती है। ये देखो, अब ये हमारी स्ट्रीमलाइन बॉडी है ना एक तरह की, ये क्या है, इसको एयर फॉइल की तरह इमेजिन करो, इसीलिए उसका एंगल टेढ़ा होता है। खैर ज्यादा टेढ़ा बना दिया मैंने यहाँ पे, एक सेकंड, एक सेकंड रुकेंगे, एक सेकंड रुकेंगे मेरे मित्रों, इसको थोड़ा सा डिलीट मार दो यहाँ से, ज्यादा टेढ़ा हो गया है। ऐसे समझो, ये क्या है हमारी एयर फॉइल जैसी शेप है, ये कुछ नहीं है। एयर फॉइल क्या होता है, जो हवाई जहाज का विंग होता है उसको एयर फॉइल बोलते हैं, ठीक है। ये देखो लग रहा विंग जैसा, हवाई जहाज का विंग ऐसे ही होता है ना, इसीलिए हवाई जहाज के विंग को ऐसा बनाया जाता है, एक एंगल में बनाया जाता है बेटा, उसको एंगल ऑफ अटैक बोलते हैं। पढ़ाऊंगा आगे, don't worry, angle of attack पढ़ाऊंगा, टे-, टेंशन नहीं लेनी है। अभी बताओ मजा आया कि नहीं आया यहाँ तक? फटाफट बताओ, फील हुआ कि नहीं हुआ? फील हुआ कि नहीं हुआ? ये हमारा क्या है, रेड वाले पार्ट को देखो केवल, क्या दिखाई दे रहा तुम्हें? ये एक तरह की आपको दिख रही होगी क्या, अरे क्या दिख रही होगी बच्चों, एक तरह की एयर फॉइल, ठीक है। तो this is the reason behind that. समझ में आ गया बेटा कॉन्सेप्ट ऑफ लिफ्ट, हल्का फुल्का है ना। बाकी न्यूमेरिकल कैसे बनते हैं, क्वेश्चन कैसे बनते हैं, आगे बात करेंगे डिटेल में। छापो फटाफट, ठीक है। तो हमारी जो एयर फॉइल होती है, ठीक है, उस पर दो फोर्स एक्ट करते हैं, एक होता है लिफ्ट फोर्स, एक होता है ड्रैग फोर्स, एफ टी। दो फोर्स एक्ट कर रहे हैं, विंग पे दो फोर्स लग रहे होते हैं, ड्रैग भी लग रहा होता है जो उसको रोक रहा है, और एक लिफ्ट भी है जो ऊपर फेंक रहा है। अब हमें डिपेंड करता है किस एंगल पे क्या हमें चाहिए, उस हिसाब से एंगल चेंज करके लिफ्ट को मैक्सिमम करते हैं, तभी जाके ऊपर उड़ता है वो जहाज, ठीक है। आया बेटा समझ में कुछ कि नहीं आया? मजा आया? चलिए तो अभी के लिए इतना ही है, बाकी कहानी करूंगा नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए बेटा इसको छाप लो फटाफट से, और नेक्स्ट लेक्चर आपको जल्दी मिल जाएगा, ठीक है। इसके जस्ट बाद ही देख लेना आप, है ना। चलो सो मुलाकात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट सेशन में, ओके। इसको थोड़ा रिवाइज करके आइएगा, अगले सेशन से स्टार्ट करूंगा मैं coefficient drag and lift, coefficient of lift, ठीक है। चलिए तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, love you all, tata, bye bye.